नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं VED PRAKASH SHARMA ji द्वारा लिखा गया एक रोमांचक उपन्यास, CHAKARVYUH
पार्ट टू।
कि क्या? अक्षय श्रीवास्तव उछल पड़ा। कि क्या कहा आपने? आप संगीता मर्डर केस की री इन्वेस्टिगेशन करने निकली हैं? हाँ, किरण हौले से मुस्कुराई। बात कुछ समझ में नहीं आई। अक्षय अपने आश्चर्य पर काबू नहीं कर पा रहा था। संगीता मर्डर केस में री इन्वेस्टिगेशन के लिए आखिर है ही क्या? किरण और अक्षय के बीच ये बातें शेखर मल्होत्रा की कोठी के एक तन्हा कमरे में हो रही थी। मैं ये जानना चाहती हूँ कि आप इस केस में कैसे इन्वॉल्व हुए? बेडौल शरीर वाले करीब 25 वर्षीय काले करूटे इंस्पेक्टर ने गहरी सांस ली। किरण की तरफ ऐसे अंदाज में देखा जैसे किसी क्रैक की तरफ देख रहा हो। बोला, उस रात मैं नाइट ड्यूटी पर था। अपने ऑफिस में बैठा खाली वक्त गुजारने के लिए VED PRAKASH SHARMA का सुहाग से बड़ा पड़ रहा था कि फोन की घंटी घनघना उठी। किसका फोन था? रधिया, यानी इस कोठी की नौकरानी का। क्या कहा उसने? उसकी आवाज से जाहिर था कि वह बुरी तरह डरी और घबराई हुई है। अक्षय कहता चला गया। हकला हकला कर बड़ी मुश्किल से बता पाई कि उसके साहब ने मेम साहब को मार डाला है। मैं उछल पड़ा, चीख कर उसका नाम पता पूछा। पता बताया जाते ही पूछा कि तुम्हारे साहब कहाँ हैं? उसने बताया कि निक्कू और बुंदू उन्हें पकड़े खड़े हैं। मेरे यह पूछने पर कि निक्कू और बुंदू कौन हैं, उसने बताया कि वे मेरी तरह नौकर हैं। मैंने यह निर्देश देकर फोन क्रेडिट पर पटक दिया कि वे लोग किसी चीज को छेड़े नहीं और एक कांस्टेबल तथा दो सिपाहियों को साथ लेकर जीप द्वारा यहाँ पहुंचा। यहाँ आपने क्या पाया? बुंदू कोठी के लोहे वाले गेट पर मिल गया था। वह हमें सीधा उस कमरे में ले गया जहां संगीता की लाश पड़ी थी। वह शेखर और संगीता का बेडरूम था। ताजे गाढ़े और गर्म खून से सराबोर संगीता की लाश डबल बेड के नजदीक फर्श पर पड़ी थी। लाश की खुली आंखें बेडरूम के लेंटर को घूर रही थी। मैं समझ गया कि मरते समय उन आंखों ने अपने हत्यारे को देखा है, मगर कम से कम संगीता अब अपने हत्यारे के बारे में कुछ नहीं बता सकती थी। उसके जिस्म पर चाकू के तीन जख्म थे, पहला छाती में, दूसरा पेट में और तीसरा चेहरे पर। यह कहना गलत ना होगा कि लाश की अवस्था बेहद विभत्स थी। शेखर मल्होत्रा कहाँ था उस वक्त? बेडरूम ही में लॉन की तरफ खुलने वाली खिड़की के नजदीक बेहोश पड़ा था। बेहोश कैसे हो गया था? बुंदू और निक्कू ने किया था। क्यों? मैंने दोनों नौकरों और नौकरानी के बयान अलग अलग लिए, मगर तीनों के बयान अक्षरश एक ही थे। रत्ती भर भी विरोधाभास नहीं था। उनके बयान से जो कहानी प्रकाश में आई वह यह थी कि उस वक्त वे निक्कू के कमरे में बैठे तीन दो पांच खेल रहे थे। जब सन्नाटे को चीरती चीख की आवाज सुनी, तीनों चौंक पड़े। निक्कू चीखा, ये तो मेम साहब है।
आवाज को पहचान बुंदू और रधिया भी गए थे। किसी अनिष्ट की आशंका से ग्रस्त वे आंधी तूफान की तरह चीख की दिशा में भागे। बेडरूम में पहुंचे और उस वक्त एक नकाबपोश खून से रंगे चाकू सहित खुली खिड़की के माध्यम से लॉन में कूदने वाला था, जब बलिष्ठ बुंदू ने उसे दबोच लिया। नकाबपोश ने उसके बंधनों से निकलने की चेष्टा की, परंतु तब तक निक्कू और रधिया भी उसे जकड़ चुके थे। लाख कोशिशों के बावजूद वह खुद को न छुड़ा सका। उसी हाथापाई के दरमियान नकाबपोश का चाकू कमरे के फर्श पर जा गिरा। उसे पूरी तरह अपने कब्जे में करने के बाद निक्कू ने चेहरे से नकाब नोच लिया। चेहरे पर नजर पड़ते ही तीनों के हलक से चीखें निकल गई। वह चेहरा उनके अपने मालिक का था, शेखर मल्होत्रा का। शाब शाब आप? रधिया के हलक से घुटी घुटी सी चीख निकल गई थी। मैं मुझे छोड़ दो, संगीता की हत्या मैंने नहीं की, हत्यारा भाग रहा है, मुझे छोड़कर उसे पकड़ो, शेखर गुर्राया। परंतु निक्कू बुंदू समझ गए कि शेखर उन्हें धोखा देने की कोशिश कर रहा है, अतः उसे नहीं छोड़ा, बल्कि रधिया ने पुलिस स्टेशन फोन कर दिया। निक्कू बुंदू उस वक्त शेखर को जकड़े खड़े थे। इधर रधिया ने रिसीवर वापस क्रेडिल पर रखा। उधर शेखर ने पुनः खुद को आजाद कराने की कोशिश शुरू कर दी और इस बार की हाथापाई का परिणाम यह निकला कि शेखर बेहोश हो गया। ओह! मैंने पोस्टमार्टम और फिंगरप्रिंट्स विभाग वालों को फोन किया। जिस वक्त वे अपना काम निपटा रहे थे उस वक्त निक्कू, बुंदू और रधिया के मुकम्मल बयान लिए। अन्य बातों के साथ साथ उन्होंने यह भी बताया कि उनकी जानकारी के मुताबिक शेखर मल्होत्रा दस वाली ट्रेन से बंबई चला गया था। ड्राइवर खुद उसे स्टेशन छोड़कर आया था। क्या शेखर की जेब से ट्रेन का टिकट निकला था? ट्रेन का भी और प्लेन का भी। क्या मतलब? प्लेन का टिकट रात के एक बजे वाली फ्लाइट का था और ये दोनों टिकट अपनी कहानी आप कह रहे थे। स्पष्ट था कि मर्डर करने के बाद एक वाले प्लेन से बंबई के लिए रवाना हो जाता। प्लेन यहाँ से एक घंटा दस मिनट में बंबई पहुंच जाता है, जबकि दस बजे चली ट्रेन ग्यारह बजे पहुंचती है। कहने का मतलब ये कि शेखर दिखाना चाहता था कि जिस वक्त संगीता की हत्या हुई उस वक्त वह ट्रेन में था। ड्राइवर स्वयं यह बयान देता कि अपने मालिक को ट्रेन में सवार करा के आया था। बंबई के इन दो टिकटों के बारे में शेखर मल्होत्रा का क्या कहना है? प्लेन की टिकट के बारे में बड़ी हास्यास्पद बात कहता है वह। क्या? यह कि प्लेन का टिकट उसने नहीं खरीदा। यह भी नहीं जानता कि उसके नाम का प्लेन का टिकट उसकी जेब में कहां से आ गया। यानी प्लेन का टिकट उसके नाम से किसी और ने खरीद कर उसकी जेब में डाल दिया। अक्षय हंसा, हंसकर बोला, कहना तो वे यही चाहता था और साथ में यह भी चाहता था कि उसकी इस बकवास पर पुलिस ही नहीं बल्कि अदालत भी यकीन कर ले।
ट्रेन की टिकट के बारे में क्या कहता है वह? कहता है कि सचमुच ट्रेन से बंबई के लिए यात्रा कर रहा था, परंतु अभी ट्रेन इस शहर के मुख्य स्टेशन से चलकर कैंट स्टेशन पर पहुंची ही थी कि एक अजनबी उसकी बर्थ के निकट आया और उसे वहां देखते ही चीख पड़ा। बोला, आप यहाँ ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं मिस्टर मल्होत्रा, और वहां आपकी फैक्ट्री में आग लग गई है। शेखर के बयान के मुताबिक अजनबी से पूछा कि तुम मुझे कैसे जानते हो? जवाब में अजनबी ने कहा कि आपको शहर में भला कौन नहीं जानता, आप इस शहर में एकमात्र ऐसे शख्स हैं जिसकी फैक्ट्री में बने देसी घी के डिब्बे सारे देश में सप्लाई होते हैं। बस इतनी बात सुनते ही शेखर मल्होत्रा समझ गया कि यह व्यक्ति मुझसे परिचित है और अभी वह उससे उसका परिचय पूछने ही वाला था कि ट्रेन पटरियों पर सरकने लगी। शेखर मल्होत्रा ट्रेन से कूद पड़ा। वहां से फैक्ट्री पहुंचा? हाँ। फैक्ट्री को सही सलामत देखकर उस पर क्या प्रतिक्रिया हुई? कहता है कि मैं दंग रह गया। उसके बाद बकौल अपने वह काफी देर तक यह सोच सोचकर हैरान होता रहा कि अजनबी ने झूठ क्यों बोला। जब कोई कारण समझ में न आया तो यह सोचकर खुद को संतुष्ट कर लिया कि अजनबी ने उसके साथ शरारतपूर्ण मजाक किया होगा। जिस टैक्सी से स्टेशन से फैक्ट्री पहुंचा था उसी से कोठी पर पहुंचा। कोठी तक पहुंचते पहुंचते उसके दिमाग में यह बात आई कि संगीता यह सोचकर बेसुध सोई पड़ी होगी कि वह शहर में नहीं है और जब अचानक उसे अपने सामने देखेगी तो उस पर क्या प्रतिक्रिया होगी। यह सोच सोचकर वह रोमांचित हो उठा और यही सब सोचते सोचते उसके दिमाग में संगीता को सरप्राइज देने की बात आई। सो वह सीधे रास्ते से कोठी में दाखिल होने की जगह चार दीवारी फांद कर लॉन में पहुंचा और अपने बेडरूम की खिड़की की तरफ बढ़ा। क्या उसे मालूम था कि खिड़की खुली हुई होगी? कहता है कि उसे मालूम था। इसलिए मालूम था क्योंकि जानता था कि खिड़की बंद करके संगीता को नींद नहीं आती। फिर अभी खिड़की के नजदीक पहुंचा ही था कि सन्नाटे के कलेजे को चीर कर रख देने वाली संगीता की चीख सुनी। वह बुरी तरह हड़बड़ा गया। ठीक से कुछ समझ में नहीं पाया था कि पुनः संगीता की चीख दूर दूर तक गूंज गई। झपट कर वह खिड़की पर चढ़ गया और यही क्षण था जब संगीता तीसरी बार चीखी। इस चीख के साथ उसने संगीता को बेड के नजदीक फर्श पर गिरते देखा और साथ ही देखा खून से सराबोर चाकू हाथ में लिए एक नकाबपोश को, उसे जिसका संपूर्ण जिस्म काले लबादे में छुपा हुआ था। इधर संगीता फर्श पर गिरी, उधर नकाबपोश ने अपने दूसरे हाथ से उसके गले में मौजूद एक लाख की कीमत का वह डायमंड नेकलेस नोच लिया जो अपनी मैरिज एनिवर्सरी के मौके पर उसने संगीता को प्रेजेंट किया था। बिना सोचे समझे शेखर हलक पाड़कर चीख पड़ा, कौन है? सुनते ही नकाबपोश पलटा और शेखर को खिड़की के रास्ते से कमरे के फर्श पर कूदता देखकर बौखला गया।
बौखलाकर वह अंदर की तरफ बंद दरवाजे की तरफ भागा और अभी दरवाजे की चटकनी गिरा ही पाया था कि शेखर ने उसे दबोच लिया। दोनों के बीच हाथापाई होने लगी। शेखर ने उसके हाथ से चाकू छीनकर कब्जाया ही था कि बेडरूम का दरवाजा भड़ाक से खुला। बुंदू और रधिया अंदर दाखिल हुए। बेडरूम का दृश्य देखकर वे भौचक्के रह गए। नकाबपोश से हाथापाई करते हुए शेखर ने चीख कर रधिया और बुंदू से कहा, इसने संगीता का खून कर दिया है, इसे पकड़ने में मेरी मदद करो। और फिर तीनों ने नकाबपोश को जकड़ लिया। चेहरे से नकाब नोचते ही वे उछल पड़े। हत्यारा कोठी का तीसरा नौकर यानी निक्कू था। शेखर का कहना है कि उस क्षण मैं समझ गया कि निक्कू ने एक लाख के नेकलेस के लालच में संगीता की हत्या कर दी है। उस वक्त तक बुंदू और रधिया मेरा शेखर का ही साथ दे रहे थे, मगर अचानक निक्कू ने गुर्रा कर बुंदू और रधिया से कहा कि अगर तुमने मेरे खिलाफ कुछ भी करने की कोशिश की तो मैं वह भेद तुम दोनों के घर वालों पर खोल दूंगा जिसे तुम अब तक छुपाए हुए हो। शेखर मल्होत्रा का कहना यह है कि निक्कू के शब्द सुनते ही बुंदू और रधिया के चेहरे पीले पड़ गए। ऐसी हालत हो गई उनकी कि काटो तो खून नहीं। हक्के बक्के से अभी वे एक दूसरे की तरफ देख ही रहे थे कि निक्कू ने गुर्रा कर एक और चोट की। वह भेद जानते ही तेरा पति तेरे परखच्चे उड़ा देगा रधिया, और तेरी घरवाली तुझे कच्चा चबा जाएगी बुंदू। बोलो, क्या तुम दोनों अपने अपने पति व पत्नी से बच सकोगे? बुंदू और रधिया के चेहरों पर हवाइयां उड़ने लगी थी। आंखों में खौफ लिए अभी वे निक्कू की तरफ देख ही रहे थे कि निक्कू ने खतरनाक स्वर में कहा, मुझे छोड़ दो, अगर मुझे कुछ हो गया तो याद रखना तुम दोनों को बर्बाद करके रख दूंगा मैं। और आश्चर्यजनक ढंग से उन दोनों ने निक्कू को छोड़ दिया। उनके हटते ही निक्कू ने अपने जिस्म को जोरदार झटका दिया। बकौल शेखर के उस वक्त चूंकि वह स्वयं हक्का बक्का था, अतः निक्कू को अपनी पकड़ से निकलने से न रोक सका और पलक झपकते ही पासा यूं पलटा कि वह स्वयं निक्कू के बंधनों में छटपटा रहा था कि निक्कू चीखा, अगर तुम अपने भेद को हमेशा के लिए भेद ही बनाए रखना चाहते हो तो वही करो जो मैं कहता हूं। तो क्या करें हम? बौखलाए हुए स्वर में बुंदू ने पूछा। इसे फंसाने में मेरी मदद करो। कि कैसी मदद करें? और बस शेखर मल्होत्रा का कहना यह है कि मैं उनके बीच होने वाला वार्तालाप आगे न सुन सका, क्योंकि निक्कू ने बुंदू के सवाल का जवाब देने के स्थान पर मेरी कनपट्टी पर इतनी जोर से कराटे मारी कि पल भर के लिए मेरी आंखों के सामने रंग बिरंगे तारे नाच उठे तथा मैं बेहोश होता चला गया। जब होश आया तो यहाँ खुद को हवालात में पाया।
क्या शेखर मल्होत्रा ने यह बयान हवालात में दिया था? हाँ, अपने वकील से बात करने के बाद। क्या मतलब? घटना स्थल से अपनी कार्यवाही निपटाने और संगीता की लाश को पोस्टमार्टम के लिए भेजने के बाद मैं बुंदू, रधिया और निक्कू के साथ बेहोश शेखर मल्होत्रा को थाने ले गया था। अक्षय कहता चला गया। होश आने पर जब मैंने उसका बयान लेना चाहा तो बोला कि वह जो कुछ कहेगा अपने वकील के सामने कहेगा और वकील से सलाह मशवरा किए बिना एक लफ्ज नहीं कहेगा। मुझे भला क्या आपत्ति हो सकती थी, सो उसे अपना वकील बुलाने की इजाजत दे दी। तब उसने फोन करके शहजाद राय को थाने बुलाया। एकांत में उसके और शहजाद राय के बीच जाने क्या बातें हुई। मैं सिर्फ इतना जानता हूं कि उस वार्ता के बाद शेखर मल्होत्रा ने उपरोक्त बयान दिया। शहजाद राय कोर्ट में इस कहानी को सच्ची साबित करना चाहते थे कि नौकरों ने शेखर को पुलिस के आने तक लबादा और नकाब पहनाकर उसे फंसाया है। शहजाद राय ने कोर्ट में ये भेद खोला कि रधिया बुंदू के बच्चे की मां बनने वाली है, जब दोनों ही शादीशुदा हैं और दोनों के पति पत्नी अलग अलग गांव में रहते हैं। यह सच भी था, यानी मेडिकल चेकअप द्वारा रधिया के गर्भ में पांच माह का भ्रूण पाया गया, जबकि वह पिछले छह महीने से अपने पति से नहीं मिली थी। किरण ने उत्साहजनक स्वर में कहा, यानी शेखर मल्होत्रा के बयान में थोड़ा बहुत तत्व था? अदालत ने ऐसे नहीं माना। क्यों? मैंने कोर्ट में उस कपड़ा और चाकू विक्रेता को पेश कर दिया जिससे शेखर ने लबादे का काला कपड़ा और चाकू खरीदा था। उस टेलर को पेश कर दिया जिससे उसने लबादा सिलवाया था। चाकू की मुठ पर शेखर मल्होत्रा की उंगलियों के निशान थे। संगीता के खून से सराबोर था वह। कहने का मतलब ये कि मेरे द्वारा पेश किए गए अकाट्य सबूतों और गवाहों की रोशनी में अदालत ने शहजाद राय की कहानी को पूरी तरह अविश्वसनीय और काल्पनिक करार दिया। अदालत ने कहा कि बेशक यह सच है कि बुंदू और रधिया के बीच अवैध संबंध है, मगर बचाव पक्ष अगर यह सोचता है कि वह इस एक सत्य के चारों तरफ चाशनी में डूबी और अविश्वसनीय कहानी को भी सच साबित कर सकता है तो यह उसकी भूल है। एक छोटी सी सच्चाई की आड़ में इतने बड़े झूठ को भी सच साबित करने की कोशिश हास्यास्पद है। एक तरफ जहां बचाव पक्ष सिर्फ एक काल्पनिक कहानी सुना रहा है, वहीं पुलिस ने ऐसे पुख्ता सबूत और गवाह पेश किए हैं जिन्हें बचाव पक्ष क्रॉस नहीं कर पा रहा है। क्या असली घी का बिजनेस शेखर मल्होत्रा ने खुद संभाला हुआ था? हाँ, अक्षय ने कहा, गुलाब चंद की मृत्यु के बाद फैक्ट्री को वही देख रहा था। संगीता का उसमें कोई दखल नहीं था? नहीं। तब तो ये थ्योरी कुछ जमती नहीं कि शेखर ने संगीता की हत्या दौलत की खातिर की। क्यों नहीं जमती? जिस दौलत को इंसान खुद पैदा कर रहा हो, उसे भोग रहा हो, जिस दौलत के किसी भी हिस्से को वह मनचाही इच्छा से खर्च करने के लिए स्वतंत्र हो, उसके लिए वह किसी की हत्या क्यों करेगा?
दौलत उसकी अपनी तो नहीं थी ना, था तो सब कुछ संगीता के ही नाम। और संगीता उसकी पत्नी थी, पत्नी भी ऐसी जो शेखर मल्होत्रा के साथ खुश थी। मेरे ख्याल से संगीता की मौत के बाद कोर्ट में या बाहर भी किसी ने यह नहीं कहा कि शेखर और संगीता के बीच कोई मनमुटाव या झगड़ा टंटा था। बेशक ऐसा किसी ने नहीं कहा, मगर इस पॉइंट को उठाकर आप कहना क्या चाहती हैं? आदमी दौलत क्यों हासिल करना चाहता है? यह तो आदमी आदमी की नेचर पर निर्भर है। बेशक है, मगर सभी लोगों के लिए एक कॉमन बात कही जा सकती है, और वह यह है कि हर शख्स दौलत इसलिए हासिल करना चाहता है ताकि उसका मनचाहा उपयोग कर सके। इसके अलावा दौलत का कोई इस्तेमाल है ही नहीं। आप मानते हैं ना? मानता हूं। हल्की सी मुस्कान के साथ किरण कहती चली गई। और यह आप पहले ही मान चुके हैं कि शेखर उस दौलत का मनचाहा इस्तेमाल कर रहा था जिसके नाम ये दौलत थी, यानी संगीता की तरफ से उस पर कोई बंदिश नहीं थी। जब उस पर बंदिश नहीं थी तो संगीता का मर्डर करने की उसे जरूरत क्या थी? अक्षय पुनः सकपका गया, संभल कर बोला, मुमकिन है कि संगीता की तरफ से कोई बंदिश हो। अब आप मुमकिन पर आ गए। कहते वक्त किरण के होठों पर बेहद जीवंत मुस्कान उभरी थी। आपका मुमकिन पर आना साबित करता है कि मेरा तर्क आपके भेजे में घुस गया है। दरअसल जायदाद अगर पत्नी के नाम हो और पत्नी की हत्या हो जाए तो लोग कूद कर इस नतीजे पर पहुंच जाते हैं कि हत्या पति नहीं की है। इस मामले में भी यही हुआ है। बिना सोचे समझे नतीजा निकाल लिया गया कि शेखर मल्होत्रा ने दौलत की खातिर अपनी बीवी की हत्या कर दी। इतने धुरंधर धुरंधर लोगों ने यह बात सोचने की चेष्टा नहीं की कि शेखर को दौलत की खातिर पत्नी का कत्ल करने की जरूरत ही नहीं थी। अक्षय किरण का मुंह ताकता रह गया। अपने चेहरे पर विजेता के भाव लिए किरण उठकर खड़ी हो गई। बोली, सबसे प्रमुख होता है हत्या का उद्देश्य, और हमारी संक्षिप्त बहस का परिणाम यह निकला कि हत्या का उद्देश्य ठोस नहीं है। अगर आप अभी यह दावा करते हैं इंस्पेक्टर कि संगीता की हत्या दौलत की खातिर हुई है, तो मैं यह दावा करती हूँ कि हत्यारा शेखर मल्होत्रा नहीं है। अगर आप अभी भी उसे ही हत्यारा मानते हैं तो मैं ये कहूंगी कि आप अपनी थ्योरी में सुधार कीजिए। कम से कम दौलत की खातिर उसे यह हत्या करने की जरूरत नहीं थी। मेरे ख्याल से फिलहाल हम इस संबंध में बहस ना करके अगर उसकी खबर लें जिसने गुलाब चंद की लाश के रूप में खुद को स्टडी में बंद कर रखा है तो बेहतर होगा। ओह, संगीता मर्डर केस की कहानी में डूबकर उसे तो मैं भूल ही गई थी। कहते वक्त किरण के जहन में यह सवाल रह रहकर कौंध रहा था कि अगर यह बात सच है कि शेखर मल्होत्रा को नौकरों ने फंसाया है तो शेखर बार बार यह क्यों कह रहा है कि उसे CHAKARVYUH के रचयिता के बारे में कोई जानकारी नहीं है।
हम तुम्हें अंतिम चेतावनी देते हैं। हाथ में रिवॉल्वर लिए स्टडी के दरवाजे के नजदीक खड़े इंस्पेक्टर अक्षय ने अपनी ऊंची आवाज में कहा, या तो एक मिनट के अंदर अंदर बाहर निकल आओ, अन्यथा दरवाजा तोड़ दिया जाएगा। जवाब में पुनः पहले जैसा सन्नाटा व्याप्त रहा। अक्षय ने कम से कम पांचवी बार उक्त शब्द दोहराए थे। उसके पीछे स्टडी के दरवाजे के ठीक सामने हाथों में बंदूक लिए चार पुलिसिए ऐसे मुस्तैद खड़े थे जैसे मोर्चे पर खड़े हों। किरण आदि को इंस्पेक्टर ने दरवाजे के सामने से थोड़ा सा हटाकर खड़ा किया था। धड़कते दिल से सभी एक मिनट के गुजरने का इंतजार करते रहे, परंतु वह मिनट गुजर जाने के बावजूद स्टडी के अंदर से हल्की सी हलचल तक का आभास न मिला। तब दरवाजे के नजदीक से हटते हुए अक्षय ने ऊंची आवाज में सिपाहियों से कहा, दरवाजा तोड़ दो। सिपाहियों को हुक्म मिलने की देर थी कि वे आगे बढ़े और बंदूकों के बट से दरवाजे पर प्रहार करने लगे। दरवाजा मजबूत था, मगर कोई चीज चाहे कितनी मजबूत हो, इंसानी इरादों से ज्यादा मजबूत नहीं हो सकती। कहने का मतलब ये कि सिपाही पसीने से तर हो गए, परंतु वह क्षण आ ही गया जब दरवाजा भड़ाक की आवाज के साथ चौखट से अलग होकर स्टडी के अंदर जा गिरा। सबके दिल जोर जोर से धड़क रहे थे। हाथ में रिवॉल्वर लिए रास्ते में पड़े दरवाजे पर से गुजरता अक्षय स्टडी के अंदर प्रविष्ट हुआ। अपने अफसर को किसी भी बला से बचाने हेतु सिपाही बंदूकें ताने मुस्तैद खड़े थे, किंतु कोई बला उस पर नहीं झपटी, कहीं कोई हलचल नहीं। लंबी चौड़ी स्टडी का भरपूर निरीक्षण करने के बाद जब उसने घोषणा की कि वहां कोई नहीं है, तो लोग स्टडी के अंदर आ गए। फर्श से शुरू होकर दीवारों के सहारे सहारे छत तक चली गई रैक्स में लगी किताबों को वे सभी इस तरह घूर रहे थे जैसे वे रहस्य में वस्तुएं हों। स्टडी में जब अक्षय को ऐसी कोई जगह नजर नहीं आई जहां कोई व्यक्ति खुद को छुपा सके, तो उसने शेखर से मुखातिब होकर सवाल किया, तहखाने का रास्ता कहाँ है? स्टडी के बीचों बीच रखी विशाल मेज के ठीक ऊपर लटके फानूस की तरफ इशारा करके शेखर ने कहा, तहखाने का दरवाजा इस फानूस के सबसे नीचे वाले लट्टू को पकड़कर लटकने से खुल जाता है, खोलो। शेखर मेज की तरफ बढ़ा। एकाएक किरण ने उससे पूछा, क्या तुम बता सकते हो कि गुलाब चंद ने तहखाना बनवाया किस मकसद से था? इस बारे में न मैंने संगीता से कभी कुछ पूछा न उसने बताया। मेज के नजदीक पहुंचकर ठिठकते हुए उसने कहा, हाँ, बाबूजी की मौत के बाद संगीता एक बार मुझे तहखाने में ले गई थी, मगर उस वक्त वहां कुछ पुराने और जर्जर दरवाजों और ड्रमों के अलावा कुछ नहीं था।
तहखाने में कोई चीज छुपाकर नहीं रखी गई थी? मुझे तो वहां ऐसी कोई जगह ही नजर नहीं आई जहां कुछ छुपाकर रखा जा सकता, और ना ही संगीता ने किसी छुपी हुई चीज का जिक्र किया। कहने के साथ शेखर ने न केवल मेज के ऊपर खड़ा हो गया, बल्कि दोनों हाथ ऊपर उठाकर फानूस के सबसे नीचे वाले लट्टू पर लटक भी गया। उसका लटकना था कि स्टडी में गड़गड़ाहट की हल्की सी आवाज गूंजी। ठीक मेज के नीचे के फर्श में एक गड्ढा नजर आने लगा। किरण और अक्षय सहित सभी चकित नजरों से उसे देख रहे थे। गड्ढे में दो सीढ़ियां नजर आ रही थी। इधर शेखर मेज से कूदा, उधर अक्षय ने कहा, मेज को तहखाने के रास्ते के ऊपर से हटा दो। सिपाहियों ने हुक्म का पालन किया। हाथ में रिवॉल्वर लिए अक्षय गड्ढे के निकट पहुंचा, परंतु स्थिति में केवल इतना ही परिवर्तन आया कि दो के स्थान पर तीन सीढ़ियां नजर आने लगी। उससे नीचे का हिस्सा अंधेरे में डूबा हुआ था। सबसे ऊपर वाली सीढ़ी के पृष्ठ भाग में एक स्विच है, शेखर ने कहा। उसे ऑन करने पर तहखाने के अंदर लगा बल्ब ऑन हो जाएगा। ऑन करो, अक्षय ने संक्षिप्त आदेश दिया। शेखर ने गड्ढे के नजदीक बैठकर सीढ़ी के पृष्ठ भाग में हाथ डाला और बोला, ये तो ऑन पड़ा है, तो बल्ब क्यों नहीं चल रहा? किरण ने कहा, या तो बल्ब फ्यूज हो गया है या किसी ने होल्डर से निकाल लिया है। टॉर्च है यहाँ? अक्षय ने पूछा। और कुछ देर में टॉर्च आ गई। सबके दिमाग यह सोचने में तल्लीन थे कि क्या तहखाने में गुलाब चंद की कथित लाश होगी या तहखाने से भी वैसे ही निराशा हाथ लगेगी जैसी स्टडी से लगी थी। लेकिन अगर वह लाश तहखाने में न हुई तो गई कहाँ? स्टडी का दरवाजा अंदर से बंद क्यों था? अक्षय के आदेश पर सबसे पहले तहखाने में उतरने का काम दो सिपाहियों ने संभाला। आगे वाले के एक हाथ में टॉर्च थी, दूसरे में बंदूक। पीछे वाला दोनों हाथों से बंदूक संभाले हुए था। शेखर ने चेतावनी दी, सबसे नीचे वाली सीढ़ी पर पैर मत रखना, उस पर पैर रखते ही तहखाने का दरवाजा बंद हो जाएगा। सिपाहियों ने उसकी बात सुनी, दिमाग में बैठाई और उतरना शुरू कर दिया। आगे वाला सिपाही अपने से नीचे वाली सीढ़ी पर प्रकाश का गोल दायरा स्थिर करता और वह निश्चय करने के बाद उस पर कदम रख देता कि वह अंतिम सीढ़ी नहीं है। ऊपर यानी तहखाने के रास्ते और टॉर्च के गोल प्रकाश दायरे के अलावा दोनों सिपाहियों को अपने चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा नजर आ रहा था। सेकंड लास्ट सीढ़ी से वे सीधे तहखाने के फर्श पर कूदे। आगे वाले सिपाही ने टॉर्च के प्रकाश के दायरे को तहखाने में घुमाना शुरू किया। वहां भरे आड़ कबाड़ पर से फिसलता हुआ प्रकाश दायरा एक ऐसे स्थान पर पहुंचा जहां पहुंचते ही दोनों के हलक से जोरदार चीखें उबल पड़ी। कि क्या हुआ? गड्ढे के नजदीक खड़ा अक्षय चिल्लाया। कि क्या हुआ रामदीन? ल, लाश, यहाँ एक लाश है सर। किसकी लाश है? कि किसी औरत की लाश है सर। उफ, बहुत डरावनी है ये।
अक्षय के नजदीक पहुंचती किरण उत्तेजना युक्त स्वर में बोली, लाश रधिया की होगी। रधिया की? अक्षय चौंका। आपको कैसे मालूम? मेरे दिमाग में शुरू से ही यह बात कौंध रही है कि रधिया कहाँ गई, वह गायब है। लाश सचमुच रधिया की थी। एक पुराने ड्रम के साथ पीठ टिकाए वह आंखें फाड़े सीढ़ियों की तरफ देख रही थी। मुंह खुला हुआ था। करीब ढाई इंच लंबी जीभ बाहर लटकी हुई थी। कोहनियों पर से मुड़े दोनों हाथ वैसी दशा में थे जैसी दशा में तब होते हैं जब कोई भयाक्रांत होकर चीखता है। हाथों की सारी उंगलियां एक दूसरे से दूर दूर थी, फैली हुई। मुद्रा ऐसी थी जैसे अभी भी मारे खौफ की चीख पड़ना चाहती हो अथवा हर उस शख्स को चिढ़ा रही हो जो उसकी तरफ देख रहा था। गैस के हंडे के साथ सभी लोग वहां पहुंच चुके थे। वे सब मारे दहशत के जिनका बुरा हाल था। रधिया की मौत और खास तौर से लाश की भयानकता ने उनके होश फाख्ता कर रखे थे। अक्षय पोस्टमार्टम और फिंगरप्रिंट्स विभाग वालों को फोन कर चुका था। यह घोषणा भी कर दी थी उसने कि कोई भी शख्स तहखाने में मौजूद किसी वस्तु को छेड़ने का प्रयत्न करे। उल्टे पड़े एक ड्रम के ऊपर रखे बल्ब के नजदीक पहुंचकर किरण ने कहा, बल्ब फ्यूज नहीं है। इसका मतलब ये हुआ इंस्पेक्टर कि हत्यारे ने जानबूझकर होल्डर से निकालकर यहाँ रखा है और अगर उसने दस्ताने नहीं पहन रखे थे तो इस पर उंगलियों के निशान काफी स्पष्ट होने चाहिए। उंगलियों के निशान तो लाश की गर्दन पर भी होंगे। लाश को बिना छेड़े बहुत नजदीक से उसका निरीक्षण कर रहे अक्षय ने कहा, रधिया को गला घोट कर मारा गया है। मां, मेरा भी उसने गला घोटने की कोशिश की थी शाप, बुंदू कह उठा। अक्षय ने पूछा, क्या यह काम तुम्हारी पत्नी या उसका भाई बंद अथवा रधिया का पति कर सकता है? क, क्या मतलब शाप? तुम्हारे और रधिया के संबंधों के बारे में उन्हें पता लग गया होगा ना? नहीं शाप, बिल्कुल नहीं। हम दोनों में से किसी के भी गांव तक यह खबर नहीं पहुंची। सारे अखबारों में छपी है, फिर गांव तक भला कैसे नहीं पहुंची होगी? पहली बात तो ये शाप कि अखबारों में सिर्फ नौकर और नौकरानी छपा है, हमारे नाम नहीं छपे। दूसरी ये कि मेरी घरवाली और रधिया का मर्द पढ़े लिखे नहीं है। तीसरी ये कि हम दोनों में से किसी के गांव में एक भी अखबार नहीं पहुंचता। चौथी और सबसे बड़ी बात यह है शाह जी कि तब से अब तक मैं और रधिया कई बार गांव हो आए हैं। न मेरी औरत को ही कुछ पता लगा, न रधिया के मर्द को। आपका दिमाग इनके संबंधों और गांव तक इसलिए पहुंचा है ना इंस्पेक्टर, क्योंकि गुलाब चंद की लाश के रूप में जो भी था उसने रधिया की हत्या की है या बुंदू को मारने की चेष्टा। जाहिर सी बात है, अक्षय ने कहा। मैं सोच रहा हूं कि कहीं इस वारदात के पीछे इनके अवैध संबंध ही तो नहीं थे। किरण ने कहा, और मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि यह हत्या किसी अनपढ़ ग्रामीण ने नहीं बल्कि पढ़े लिखे और शहरी व्यक्ति ने की है।
ऐसा दावा आप कैसे कर सकती हैं? दावा मैं नहीं, बल्कि ये फाउंटेन पेन कर रहा है। कहने के साथ ही ड्रम की बगल में पड़े पेन को रुमाल की मदद से उठाकर किरण ने कहा, इस पेन पर मेड इन हांगकांग लिखा है। रधिया का तो यह हो नहीं सकता। जाहिर है कि हत्यारे का होगा। और अनपढ़ व्यक्ति जेब मेड इन हांगकांग वाला पेन लेकर क्यों घूमेगा? कह तो आप ठीक रही हैं। अक्षय प्रभावित हुए बिना न रह सका। अभी वह इस बारे में ज्यादा डिस्कस न कर पाए थे कि फोटोग्राफर और फिंगरप्रिंट विभाग वाले वहां पहुंच गए। तब अक्षय ने कहा, अपनी आगे की इन्वेस्टिगेशन हम इन लोगों का काम निपट जाने की बात करेंगे। ओके, किरण बोली। उधर फिंगरप्रिंट विभाग के लोग अपना काम निपटा रहे थे। इधर शेखर मल्होत्रा को खींचकर किरण एक तन्हा कमरे में ले गई और गुर्राई, तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला? जो झूठ? क्या झूठ बोला है मैंने? यह कि तुम्हें उसका नाम तक पता नहीं जिसने तुम्हें संगीता की हत्या के जुर्म में फंसाया है। पूरी मासूमियत के साथ कहा शेखर ने। इसमें झूठ क्या है? अगर मुझे CHAKARVYUH के रचयिता का नाम पता होता तो फिर बात ही क्या थी? क्या तुम्हें फंसाने वाले निक्कू, रधिया और बुंदू नहीं हैं? नहीं। नहीं? मारे हैरत के किरण का बुरा हाल हो गया। ओह अच्छा, शेखर इस तरह बोला जैसे सारी बात समझ में आ गई हो। आप शायद उस बयान को सच मान रही हैं जो इस केस की फाइल में दर्ज है, जो मैंने हवालात में और फिर कोर्ट में दिया था। बुरी तरह चकित किरण ने पूछा, क्यों, यह बयान झूठा था? सरासर झूठा। झूठा बयान तुमने दिया क्यों? शहजाद राय के कहने पर। सच्चाई क्या है? यह कि घटना वाली रात से तीन दिन पहले यानी उनतीस मार्च को हमारी मैरिज एनिवर्सरी थी। वह हमने एकांत में हंसी खुशी मनाई। मैंने संगीता को एक नेकलेस दिया था और उसने मुझे यह डायमंड वाली रिस्ट वॉच। कहने के साथ शेखर ने अपनी घड़ी वाली कलाई आगे कर दी। किरण ने चुपचाप रिस्ट वॉच की तरफ देखा, बोली कुछ नहीं। शेखर मल्होत्रा कहता चला गया, हमारी मैरिज एनिवर्सरी के केवल दो दिन बाद फर्स्ट अप्रैल पड़ता है। उनतीस तारीख को जाने किस बात से बात निकली कि फर्स्ट अप्रैल पर बात चल निकली। मैं कह बैठा कि फर्स्ट अप्रैल वाले दिन लोग अच्छे से अच्छे समझदार व्यक्ति को बेवकूफ बना देते हैं। संगीता मानने को तैयार नहीं थी। कह रही थी कि सारे दिन आदमी सतर्क रहे तो लाख प्रयत्न करने के बावजूद उसे कोई बेवकूफ नहीं बना सकता। मैंने विरोध किया। अपने बचपन के वे किस्से सुनाए जिनके इस्तेमाल से दोस्तों को बेवकूफ बनाया करता था। बहस ही बहस में संगीता कह बैठी कि अगर फर्स्ट अप्रैल वाले दिन मुझे बेवकूफ बना दो तो जानू। वह शायद कोई मनहूस घड़ी थी। हाँ, अब तो उस घड़ी को मनहूस ही कहा जाएगा। जब मैंने जोश में भरकर संगीता की चुनौती स्वीकार कर ली और दुकान से काला कपड़ा लिया तथा पहली तारीख के वायदे पर उसे टेलर के यहाँ सिलने दे दिया।
ओह, किरण के दिमाग की नसें खुलती चली गई। चाकू मैंने उसी दिन यानी पहली अप्रैल की दोपहर को खरीदा था, शेखर मल्होत्रा बताता चला गया। मेरा इरादा रात के वक्त खिड़की के माध्यम से अपने बेडरूम में जाकर संगीता को डराने का था। पूरा विश्वास था कि इस तरीके से संगीता को डराने और बेवकूफ बनाने में कामयाब हो जाऊंगा। मगर चाकू खरीदने के बाद फैक्ट्री पहुंचा ही था कि हमारी बंबई के सोल एजेंट का टेलीग्राम मिला। टेलीग्राम में लिखा था कि जिसकी दुकान से हमारी फैक्ट्री के कुछ डिब्बे शुद्धता की जांच हेतु फूड विभाग वाले ले गए हैं। जांच कल यानी दो अप्रैल को होगी, अतः मेरा वहां मौजूद रहना आवश्यक है। इस टेलीग्राम को पढ़कर एक बार तो लगा कि संगीता को बेवकूफ बनाने के सारे प्लान पर पानी फिर गया है, मगर थोड़ी देर सोचने के बाद समस्या हल कर ली। समस्या के हल के रूप में मैंने अपनी फैक्ट्री के मैनेजर से दस बजे वाली ट्रेन और एक वाली फ्लाइट के टिकट मंगाए। योजना यह थी, संगीता को टेलीग्राम दिखाता हुआ उससे कहूंगा कि दस वाली ट्रेन से बंबई जा रहा हूं। ड्राइवर को साथ लेकर जाकर ट्रेन में सवार भी हो जाऊंगा और उसके जाते ही स्टेशन से बाहर निकल आऊंगा। बेडरूम में पहुंचकर संगीता को डराऊंगा और फिर एक वाली फ्लाइट से सचमुच बंबई चला जाऊंगा। फैक्ट्री की छुट्टी करके जब मैं यहाँ यानी कोठी पर आया और टेलीग्राम संगीता को दिखाते हुए कहा कि दस वाली ट्रेन से बंबई जाना होगा, तो उसने कहा कि कहीं तुम मेरा अप्रैल फूल तो नहीं बना रहे हो। यह सोचकर मैं सकपका गया कि वह पूरी तरह सतर्क है, परंतु पूरा विश्वास था कि भले ही चाहे जितनी सतर्क हो, मगर उसे बेवकूफ बनाने की मेरी जो योजना है उसमें वह हर हालत में फंस जाएगी। अतः बिना जरा भी कंफ्यूज हुए मैंने अपनी योजना पर अमल किया। उस वक्त रात के पौने बारह बजे थे जब मैं चोरों की तरह चार दीवारी फलांग कर कोठी के किचन लॉन में पहुंचा। अमरूद के पेड़ के नीचे जिस्म पर चोंगा डाला, चेहरे पर नकाब और हाथ में खुला चाकू लेकर खिड़की की तरफ बढ़ा। तुमने यह सच्चाई कोर्ट में क्यों नहीं रखी? बताता हूं, बात आपकी समझ में तभी आएगी जब सब कुछ क्रमवार बताऊंगा। चोगे और नकाब में छुपा हाथ में चाकू लिए मैं लॉन की तरफ खुलने वाली अपनी बेडरूम की खिड़की तक पहुंचा ही था कि सन्नाटे को चीरती संगीता की चीख ने कलेजा हिला दिया। मैं बौखला गया और ठीक से कुछ समझ भी ना पाया था कि संगीता दूसरी बार चीखी। हड़बड़ाकर मैं खिड़की पर चढ़ गया। ठीक यही क्षण था जब मैंने एक नकाबपोश को संगीता के चेहरे पर चाकू से वार करते देखा। क्या उसके जिस्म पर भी तुम्हारे जैसे रंग का यानी काला चोगा था? उसका चोगा काला था और नकाब भी। चाकू? चाकू भी ठीक मेरे ही जैसा था। उसी चाकू को बाद में मेरा कहा गया। क्या मतलब?
आप विश्वास कीजिए, सच्चाई यही है। मेरे विश्वास करने से कुछ नहीं होगा, शहजाद राय भड़क उठे। विश्वास पुलिस को आना चाहिए, अदालत को आना चाहिए और दावा है कि उन्हें इस बेवकूफ़ी भरी कहानी पर विश्वास नहीं आएगा। लोग इस बात पर हंसेंगे कि आधी रात के वक्त जिस्म पर चोगा, चेहरे पर नकाब और हाथ में चाकू लिए बेडरूम में तुम अपनी पत्नी को अप्रैल फूल बनाने के मकसद से गए थे। पूरी तरह अविश्वसनीय, असंभव और बचकाना बयान होगा यह। तो फिर मैं क्या कहूँ? आप ही सलाह दीजिए। मैं अधीर होकर कह उठा। मैं आपको अपना वकील नियुक्त करता हूँ, वही कहूँगा जो आप कहेंगे। मुझे इस झमेले से निकालने की ज़िम्मेदारी आप ले लीजिए। शहजाद राय खामोश हो गए। मुद्रा बता रही थी कि कुछ सोच रहे हैं। लुटा पिटा मैं उम्मीदजनक अवस्था में उनकी तरफ़ देख रहा था। वे बड़बड़ाए, तुम्हें बुंदू, निक्कू और रंधिया ने रंगे हाथों पकड़ा है। तुम केवल एक अवस्था में बच सकते हो, तब जबकि अदालत में इन तीनों को अविश्वसनीय साबित कर दिया जाए, और ये तीनों अविश्वसनीय तब साबित हो सकते हैं जब प्रमाणित किया जाए कि तुम्हें संगीता की हत्या के जुर्म में फंसाने के पीछे इनका स्वार्थ है। मैं चुपचाप उनकी बड़बड़ाहट को सुन रहा था। एकाएक उन्होंने मुझसे पूछा, नौकर का तुम्हें फंसाने के पीछे क्या स्वार्थ हो सकता है? उन्होंने मुझे फंसाया ही कब है? मैंने मूर्खों की मानिंद कहा। फंसाया नहीं है बेवकूफ, शहजाद राय झुंझला उठे, बल्कि अदालत में साबित कर रहे हैं कि उन्होंने तुम्हें फंसाया है। सोचना ये है कि वे तुम्हें क्यों फंसाएँगे। काट के उल्लू की तरह मैं उन्हें देखता रहा। एकाएक उन्होंने पूछा, वह डायमंड नेकलेस कहाँ है जो तुमने अपनी मैरिज एनिवर्सरी पर संगीता को दिया था? मेरे लॉकर में। वहां क्या कर रहा है? अगले ही दिन यानी तीस तारीख को संगीता ने यह कहकर नेकलेस मुझे दे दिया था कि इतना महंगा नेकलेस डेली यूज के लिए नहीं होता, इसे विशेष अवसरों पर पहना करूंगी। वैसे भी इतना महंगा नेकलेस कोठी में रखना समझदारी नहीं थी। और तुम नेकलेस को लॉकर में रखा है? हाँ, वे बोले, यह झूठ है। जी, मैं चकराया। यह बात तुम्हें किसी के सामने अपने मुंह से नहीं निकालनी कि नेकलेस लॉकर में है। इस सच्चाई को भूल जाओ और इस झूठ को याद रखो कि तुमने इन तीन नौकरों में से किसी को संगीता के गले से नेकलेस खींचते देखा है। ज, जी, मैं कुछ समझा नहीं। सब समझ जाओगे। शहजाद राय का दिमाग मानो कंप्यूटर किसी तेजी से काम कर रहा था। यह बताओ कि क्या तुम्हें इन तीनों नौकरों में से किसी का कोई ऐसा भेद मालूम है जिसके खुलने से वह डरता हो? स, मैं समझा नहीं, आप क्या पूछ रहे हैं? लगभग प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में कोई ना कोई क्षण ऐसा आता है जब उससे कोई ऐसा काम हो जाता है जिसके बारे में वह अपने अलावा किसी को पता नहीं लगने देना चाहता, यानी वह उसके जीवन का ऐसा भेद बन जाता है कि जिसके बारे में अगर लोगों को पता लग जाए तो उसके जीवन में तूफान आ सकता है।
एक दिन संगीता कह रही थी कि रधिया गर्भवती है। शहजाद राय ने उत्सुक स्वर में पूछा, क्या वह शादीशुदा नहीं है? है, मगर मगर उसका पति गांव में रहता है और वह छह महीने से गांव नहीं गई है। चमचमा रही आंखों के साथ शहजाद राय ने तुरंत पूछा, फिर गर्भवती कैसे हो गई वह? संगीता ने बताया था कि बुंदू के साथ उसके संबंध है। वेरी गुड, बुंदू शादीशुदा है या कुंवारा? शादीशुदा है, उसकी पत्नी भी गांव में रहती है। बन गई कहानी, शहजाद राय चुटकी बजाकर कह उठे और फिर उन्होंने मुझे वह कहानी सुनाई जो मैंने हवालात में इंस्पेक्टर अक्षय को और फिर अदालत में सुनाई थी। शहजाद राय के निर्देश पर मैं इसी कहानी पर डटा रहा, मगर झूठ की यह हांडी चढ़ी नहीं। आपके पापा ने मेरे और शहजाद राय के झूठ की धज्जियां उड़ाकर रख दी। अक्षय ने केस को इतना पुख्ता बनाकर कोर्ट में पेश किया कि शहजाद राय की एक नहीं चली। किरण गहरे सोच में डूब गई थी। फोटोग्राफर और फिंगरप्रिंट्स विभाग वालों का काम निपटते ही अक्षय और किरण पुनः लाश के इर्द गिर्द का निरीक्षण करते हुए इन्वेस्टिगेशन में जुड़ गए और कुछ देर बाद किरण ने घोषणा की, अब मैं एक बहुत ही जबरदस्त और धमाकेदार बात पूरे दावे के साथ कह सकती हूँ। क्या? अक्षय ने पूछा। जाने कैसी मुस्कुराहट के साथ किरण पलटकर शेखर से बोली, उस आदमी की लंबाई क्या थी जिसे तुमने संगीता पर हमला करते देखा था? अक्षय चौंका, इसने संगीता पर किसी को हमला करते देखा था? पर प्लीज इंस्पेक्टर, मैंने शेखर से सवाल किया है, तुमने जवाब नहीं दिया। शेखर, क्या लंबाई रही होगी उसकी? इस तरह तो उसकी लंबाई बताना मेरे लिए मुश्किल होगा। यह तो बता सकते हो कि तुमसे लंबा था अथवा कुट्टा। शेखर ने तुरंत जवाब दिया, मुझसे तो लंबा था। इधर आओ। किरण ने उंगली के इशारे से उसे नजदीक बुलाया और फिर तहखाने की एक दीवार के नजदीक ले गई। वहां उसने शेखर को दीवार के सहारे लाठी की तरह खड़ा कर दिया और अपने लंबे बालों से एक हेयर पिन निकालकर उसके सिर के ऊपर दीवार में एक निशान लगाने के बाद बोली, हट जाओ। असमंजस में फंसा शेखर हट गया। अकेला वह क्या, सभी असमंजस में फंसे हुए थे। औरों की तो बात ही दूर, स्वयं अक्षय नहीं समझ पा रहा था कि वह कर क्या रही है। सबकी नजरें किरण पर इस तरह केंद्रित थी जैसे वह कोई जादूगर हो और हैरत में डाल देने वाला कोई जादू दिखाने जा रही हो। कुछ देर तक ध्यान से दीवार को घूरती रही और फिर अचानक अक्षय की तरफ पलटकर बोली, अब मैं रधिया की हत्या का कारण बता सकती हूँ। दीवार पर कारण लिखा है क्या? ऐसा ही समझो। किरण के पतले होठों पर बेहद प्यारी मुस्कान उभरी। तो बताइए, वहां आपने क्या पढ़ा? दीवार पर कोड वर्ड में लिखा है कि रधिया संगीता के हत्यारे से मिली हुई थी। संगीता का हत्यारा? अक्षय उछल पड़ा। संगीता का हत्यारा तो शेखर मल्होत्रा है। नहीं, पूरी सख्ती और मुकम्मल दृढ़ता के साथ कहा किरण ने। संगीता का हत्यारा वह है जिसने रधिया की हत्या की है।
पता नहीं आप कौन सी बात किस आधार पर कह रही हैं। मेरे एक्टिव होते ही हत्यारा इसलिए बौखला गया क्योंकि वह समझ चुका था कि मैं एक सवाल, सिर्फ एक सवाल करके रधिया को तोड़ सकती हूँ और अगर वह टूट गई तो उसके चेहरे से नकाब खुद नुच जाएगा। ऐसा वक्त आने से पहले ही उसने रधिया की हत्या कर दी। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि आप क्या कह रही हैं। एकाएक किरण ने बुंदू से सवाल किया, तुम बोलो बुंदू, तुम्हें उस रात थाने का फोन नंबर मालूम था जिस रात संगीता का कत्ल हुआ? नहीं, मुझे तो आज भी मालूम नहीं है। और तुम्हें निक्कू? निक्कू ने कहा, थाने के नंबर की मुझे भला जरूरत ही क्या पड़ती जो मालूम होगा। तो रधिया को कैसे मालूम था? दोनों सकपका गए, एक साथ बोले, हमें क्या पता। क्या उसने नंबर डायरेक्टरी या कहीं अन्य से देखा था? नहीं, निक्कू बोला, नंबर उसने तुरंत इस तरह मिला दिया था जैसे उसे याद हो। आप बताइए इंस्पेक्टर साहब, अच्छी तरह दिमाग लड़ाने के बाद बताइए कि रधिया को थाने का नंबर इस कदर रटा हुआ कैसे था? फर्राटे के साथ आपसे संबंध स्थापित कर लिया। कमाल की बात है, अक्षय बड़बड़ाया। इससे ज्यादा कमाल की बात यह है कि यह सवाल इन्वेस्टिगेशन के दरमियान ना आपने रधिया से पूछा और ना ही कोर्ट में जिरह के वक्त शहजाद राय ने, जबकि यह सवाल, यह एकमात्र सवाल रधिया को बौखला कर रख देता। उसे बताना पड़ता कि एक अनपढ़ नौकरानी को अगर थाने का नंबर मालूम था तो क्यों यह नंबर उसे किसने और किस मकसद से रटाया था? क्या इसलिए कि शेखर के पकड़े जाते ही वह पुलिस को सूचित कर दे? मगर आप यह कैसे कह सकती हैं कि संगीता का हत्यारा ही रधिया का हत्यारा है? शेखर के बयान के मुताबिक हत्यारे का कद इससे ज्यादा था और मजे की बात तो यह है इंस्पेक्टर साहब कि रधिया का कत्ल उसी ने किया है जिसका कद शेखर के कद से ज्यादा है। शेखर के बयान की भला क्या विश्वसनीयता? मैं जानती हूँ इंस्पेक्टर, किरण कहती चली गई, जानती हूँ कि आप यह कहेंगे कि शेखर के मुंह से निकला एक भी लफ्ज विश्वसनीय नहीं माना जा सकता। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि मात्र शेखर के बयान के आधार पर न मैं किसी निष्कर्ष पर पहुंची हूं और न ही सब कुछ कह रही हूं। यह सब मैं तब कह रही हूं जब शेखर के बयान की पुष्टि कर चुकी हूं। कैसी पुष्टि? शेखर को यह तो मालूम नहीं था कि रधिया का हत्यारा कद में इससे ज्यादा था या कम। यह बात भला इसे कैसे मालूम हो सकती है? अब मान लो मैंने शेखर से संगीता के हत्यारा का कद पूछा तो इसने तिकड़म से जो मुंह में आया बता दिया। यह बात मैं सोचकर कह रही हूँ कि शेखर सरासर झूठ बोल रहा है। इसने किसी को संगीता की हत्या करते नहीं देखा। मगर क्या इतना बड़ा इत्तेफाक हो सकता है कि जो कद उसने बताया है रधिया का कातिल उसी कद का निकल आए?
आप कैसे कह सकती हैं कि रधिया का कातिल उसी कद का है? कुछ देर पहले जिस दीवार के सहारे मैंने शेखर को खड़ा किया था, उस दीवार पर फर्श के करीब पांच फुट दो इंच ऊपर हल्की सी चिकनाई लगी हुई है। जब आप उस चिकनाई को सूंघने के बाद रधिया की लाश का सिर सूंघेंगे तो पाएंगे कि दीवार पर चिकनाई का निशान रधिया के सिर से बना है और इसका कद अगर एक्यूरेट नहीं तो करीब करीब पांच फुट दो एक या तीन इंच होगा। उसके करीब आठ इंच ऊपर यानी पांच फुट दस इंच के आसपास चिकनाई का एक और निशान है, उसमें कोई गंध नहीं है। यह निशान हत्यारे के सिर के अलावा किसी का नहीं हो सकता, क्योंकि दोनों निशान मिलकर यह कहानी कह रहे हैं कि रधिया और हत्यारे के बीच संघर्ष हुआ। एक बार रधिया ने हत्यारे को दीवार से सटा दिया और एक बार हत्यारे ने रधिया को, यानी दूसरा निशान यह बता रहा है हत्यारे का कद पांच फुट नौ, दस या ग्यारह इंच के आसपास होना चाहिए। दीवार पर मैंने शेखर के कद की ऊंचाई पर हेयर पिन से निशान लगा रखा है। दीवार के नजदीक जाकर आप खुद गौर फरमा सकते हैं कि निशान गंधहीन चिकनाई से करीब दो इंच नीचे है या नहीं। अक्षय की अक्ल मानो चमगादड़ बनकर तहखाने का चक्कर लगा रही थी। शेखर मल्होत्रा की समझ में यह बात आने लगी थी कि किरण उसके हक में अगर सबूत नहीं तो कुछ हद तक तर्क जुटाने में अवश्य कामयाब हो चुकी थी। शायद इसीलिए उसकी आंखें हीरो की मानिंद चमकने लगी थी। खुशी की ज्यादती के कारण जिसमें पैदा होती कप कपाहट को वह चाहकर भी नियंत्रित नहीं कर पा रहा था। पोस्टमार्टम वाले लाश ले गए। यह रहस्य अपनी जगह कायम था कि गुलाब चंद की लाश या रधिया का हत्यारा स्टडी का दरवाजा अंदर से बंद करके कहां और कैसे गायब हो गया। काफी कोशिश के बावजूद तहखाने का कोई अन्य रास्ता न अक्षय को मिल सका और न ही किरण को। अक्षय ने शेखर, निक्कू, बुंदू और अतर एंड फैमिली के एक एक मेंबर से घोट घोट कर पूछा कि किसी ने आज से पहले गुलाब चंद की लाश कोठी में नहीं देखी थी। जिस वक्त वह सबके बयान ले रहा था उस वक्त किरण उस कमरे की तलाशी लेने पहुंची जहां रधिया रहती थी और इस तलाशी में उसे एक ऐसी चीज बरामद हुई जिसे देखते ही किरण की आंखें विस्फारित अंदाज में फटी की फटी रह गई। मगर शीघ्र ही उसने खुद को संभाल लिया और वहां से मिली चीज का जिक्र किसी से नहीं किया। सबका जवाब इनकार में था। अतर जैन से बात करके किरण ने उस कहानी की पुष्टि कर ली जो शेखर ने सुनाई थी। अतर का कहना भी यही था कि सुब्रत जैन की शक्ल उसने उस दिन के बाद से नहीं देखी है जिस दिन वह घर छोड़कर गया था। अंत में किरण ने कहा, मुझे आप सबका एक एक फोटो चाहिए। फोटो? अतर जैन चौंक पड़ा। हमारे फोटोओं का क्या करेंगी आप?
एल्बम में सजाऊंगी, किरण ने मजेदार स्वर में कहा। मुझे एक शौक है, बड़ा विचित्र शौक। कैसा शौक? मैं जिससे मिलती हूँ अपनी एल्बम में लगाने के लिए उसका फोटो जरूर ले लेती हूँ। मिलने वाला चाहे मोची हो या रिक्शा पुलर, आज तक जितने लोगों से मिली हूँ मेरे पास सबके फोटो हैं। नहीं, असंभव, अतर जैन कह उठा, ऐसा हो ही नहीं सकता। मान लीजिए कि आप घूमने के लिए किसी हिल स्टेशन पर जाती हैं, वहां होटल में ठहरती हैं, मैनेजर से मिलती हैं, वेटर्स के संपर्क में आती हैं, तो क्या आपके पास उन सबके फोटो? मेरे पास उस खच्चर का फोटो भी है जिस पर बैठकर नैनीताल से टिफिन टॉप और चाइना पीक गई थी। किरण ने कहा, क्या आप लोगों को फोटो देने में ऐतराज है? ऐतराज? अतर जैन सकपकाया, कमल की तरफ देखता हुआ बोला, ऐतराज भला क्यों होगा? एकाएक किरण ने कमल की आंखों में आंखें डालकर पूछा, आपको ऐतराज है? न, नहीं तो? तो लाइए अपना एक एक फोटो दे दीजिए मुझे। और इंस्पेक्टर साहब आप भी। म, मैं भी? अक्षय उछल पड़ा। क्यों, क्या आपसे नहीं मिली हूं मैं? मिली तो है। खैर, कल सुबह आपके घर पहुंच जाएगा। Thank you. अरे आप लोग भी अभी तक यहीं खड़े हैं, अपना अपना फोटो लेने गए नहीं? कमल ने कहा, हमारे फोटो भी कल सुबह आपके पास पहुंच जाएंगे। ओके, किरण ने कहा, लेकिन अगर सुबह होते ही आप में से किसी का फोटो नहीं पहुंचा तो मैं यह समझूंगी कि उसके दिल में चोर है, और इतना तो आप जानते ही होंगे कि चोर किसके दिल में होता है। सभी सहम गए। एक अजीब सी चेतावनी दे डाली थी किरण ने। अभी उनमें से किसी के मुंह से बोल न फूटा था कि किरण ने शेखर से कहा, मुझे एक फोटो तुम्हारा भी चाहिए और एक संगीता का। स, संगीता का क्यों? उससे आप मिली हैं? वाह, जिसके मर्डर की तहकीकात कर रही हूँ। वाह, जिसके मर्डर की तहकीकात कर रही हूँ, क्या उसका फोटो मेरे पास नहीं होना चाहिए? ठीक है, मैं अपने कमरे से फोटो लाकर दे देता हूँ। मैं साथ चल रही हूँ। एकाएक अक्षय ने कहा, अच्छा तो किरण जी, मैं चलूं? Okay, see you inspector. Kiran ने उसकी तरफ विदाई का हाथ हिलाया। उधर अक्षय लोहे वाले गेट के बाहर खड़ी अपनी जीप की तरफ बढ़ा। इधर किरण की नजर बुंदू और निक्कू पर पड़ी। बोली, आप दोनों के फोटो भी कल सुबह तक मेरे पास पहुंच जाने चाहिए। म- मगर मेम साहब, हम फोटो पहुंचाएगा कहाँ? ओह सॉरी, कहने के साथ उसने पर्स में से एक विजिटिंग कार्ड निकालकर उन्हें पकड़ा दिया और शेखर के साथ उसके कमरे की तरफ बढ़ गई। जब उसने महसूस किया आसपास कोई नहीं है तो बोली, अब मैं शर्त लगाकर कह सकती हूँ शेखर कि तुम्हें बेगुनाह साबित कर दूंगी। म- मैं समझ नहीं पा रहा हूँ किरण जी कि किन शब्दों में मैं आपका शुक्रिया अदा करूँ, क्या कहूँ। खुशी की पराकाष्ठा के कारण शेखर का लहजा कांप रहा था। अब तो मुझे यकीन होने लगा है कि आप यह चमत्कार कर दिखाएंगी। मेरे एक सवाल का जवाब और दो। पूछिए।
यह बात किस किस को पता थी कि तुम संगीता का अप्रैल फूल बनाने जा रहे हो? किसी को नहीं। उसके कमरे में पहुंचकर सोफे पर बैठती हुई किरण ने कहा, ऐसा नहीं हो सकता। कैसा? यह है कि अप्रैल फूल वाली बात किसी को पता नहीं थी। असली हत्यारे ने जैसी योजना और जिस चालाकी के साथ तुम्हें हत्यारे के रूप में प्लांट किया है, उतनी खूबसूरती के साथ तुम्हारी मुकम्मल योजना जाने बिना कोई नहीं कर सकता। याद करो, मुमकिन है कि यार दोस्ताने में तुमने अपनी योजना किसी को बता दी हो। खूब सोच चुका हूं किरण जी, इस बारे में मैंने किसी से जिक्र नहीं किया है। एक पल कुछ सोचने के बाद किरण ने अगला सवाल किया, अपने मैनेजर के बारे में क्या ख्याल है तुम्हारा? मैनेजर? तुमने उससे एक ही रात के ट्रेन और प्लेन की टिकट मंगाए थे। संभव है कि वह इस अजीब बात की तह में गया हो और फिर किसी ढंग से तुम्हारी योजना की भनक लगी हो उसे। जो योजना सिर्फ और सिर्फ मेरे दिमाग में थी, जिसका एक भी लफ्ज मैंने फूटे मुंह से किसी से नहीं कहा, उसकी भनक भला किसी को लग ही कैसे सकती है? भनक तो लगी है, भनक लगे बिना कोई शख्स वह सब कर ही नहीं सकता जो हत्यारे ने किया है। पता यह लगाना है कि तुम्हारे प्लान की भनक उसे कहाँ से लगी। शेखर चुपचाप चांद को देखता रहा। अच्छा, ये बताओ कि अपनी मैरिज एनिवर्सरी तुमने कहाँ मनाई थी? होटल ताज पैलेस में। फर्स्ट अप्रैल पर तुम्हारे और संगीता के बीच बहस वहीं हुई थी? हाँ, डिनर के दरमियान। और उस वक्त तुमने यह सावधानी नहीं बरती होगी कि तुम्हारी बहस कोई न सुन पाए। सावधानी बरतने का सवाल ही नहीं था, हम कोई अपराध थोड़ी कर रहे थे। किरण की आंखें जुगनों की मानिंद चमक उठी। उस वक्त तुमने ये ध्यान भी नहीं दिया होगा कि दाएं बाएं और आगे पीछे वाली सीटों पर कौन बैठा है। सवाल ही नहीं। यानी उस वक्त तुम्हारे बीच हुई बहस किसी ने सुनी हो सकती है। सुनी तो हो सकती है, मगर सुनने से किसी को लाभ क्या हुआ होगा? सच्चाई ये है कि उस क्षण स्वयं मुझे मालूम नहीं था कि संगीता को अप्रैल फूल किस तरह बनाऊंगा। योजना तो मेरे दिमाग में बाद में बनी, तब जबकि मेरे और संगीता के बीच चैलेंजों का आदान प्रदान हो चुका था। माना कि उस वक्त किसी ऐसे शख्स ने तुम्हारी बहस सुनी जो ऐसे मौके की फिराक में था कि संगीता का मर्डर करके तुम्हें फंसा सके। इस बहस के बाद उसने तीस, इकतीस और पहली तारीख को साए की तरह तुम्हारा पीछा किया। तुम्हें काला कपड़ा खरीदते, उसे टेलर को देते और चाकू खरीदते देखा। फिर किसी ढंग से यह भी पता लगा लिया कि तुमने एक ही रात के ट्रेन और प्लेन के टिकट मंगाए हैं। तब उसने तुम्हारी योजना का अनुमान लगा लिया होगा। भला इस तरह अनुमान कैसे लग सकता है?
जो लोग जिस फिराक में होते हैं वे अपने मतलब के अनुमान बखूबी लगा लेते हैं शेखर। लिफाफा देखकर मजमून भांप जाने वाले लोगों के बारे में तुमने जरूर सुना होगा, और फिर कौन जानता है कि वह शख्स कौन था। खैर, मैं तुम्हारी फैक्ट्री के मैनेजर से मिलना चाहती हूँ। इस वक्त कहाँ होगा वह? शाम के सात बजा रही रिस्ट वॉच पर नजर डालते हुए शेखर ने कहा, इस वक्त तो अपने फ्लैट पर होगा। क्या तुम मुझे वहां ले चल सकते हो? ऑफ कोर्स। तो चलो, फोटो नहीं लेंगी? ओ हाँ। शेखर ने मेज की दराज से एल्बम निकाली और उसके पृष्ठ से किसी फोटो को छुड़ाने का प्रयत्न करता बोला, वैसे संगीता का फोटो तो आपके घर मौजूद इस केस की फाइल में भी होगा। उसमें विभिन्न कोणों से लिए गए संगीता की लाश के फोटो हैं। क्योंकि हत्यारे ने चाकू का अंतिम वार उसके चेहरे पर किया था, इसलिए चेहरा इतना विकृत हो गया था कि ठीक से पहचान में नहीं आ रही। ये लीजिए। उसने संगीता का फोटो किरण की तरफ बढ़ाया। किरण ने फोटो लिया और फोटो पर नजर पड़ते ही कुछ ऐसा हुआ कि किरण के संपूर्ण शरीर में बिजली सी कौंध गई। हक्की बक्की अवस्था में वह कभी फोटो की तरफ देख रही थी, कभी एल्बम से अन्य फोटो निकालने में व्यस्त शेखर को। शेखर की गर्दन एल्बम पर झुकी हुई थी, इसलिए वह किरण के जिस्म में कौंधती बिजली का एहसास नहीं कर पाया। फोटो पर नजर पड़ते ही किरण की आंखों से जैसे सैकड़ों फुट लंबी एक फिल्म सी गुजर गई थी और फिर जैसे लकवा मार गया उसे। जब तक शेखर मल्होत्रा ने एल्बम से अपना पासपोर्ट साइज का फोटो निकालकर किरण की तरफ बढ़ाया, तब तक प्रत्यक्ष में भले ही वह खुद को नियंत्रित कर चुकी हो, परंतु अंदर से नियंत्रित नहीं थी। दिलो दिमाग में बवंडर सा उठा हुआ था, ऐसा बवंडर जो उद्वेलित किए हुए था। आंखों में उस वक्त भी फिल्म सी चल रही थी जब शेखर ने पूछा, चलें किरण जी, क्या तुम यही कपड़े पहनकर अपने मैनेजर के यहाँ चलोगे? किरण ने खुद को संभाला। एक नज़र उसने तन पर मौजूद कुर्ते पजामे पर डाली और बोला, आप मुझे बेगुनाह साबित करने जा रही हैं। इस खुशी ने मुझसे मेरा यह एहसास तक छीन लिया कि मैंने क्या पहन रखा है। मेरा ख्याल है कि कपड़े चेंज कर लो। ओके, कहने के साथ एल्बम को वापस दराज में रखने हेतु उसने दराज खोली ही थी कि किरण ने कहा, एल्बम मुझे दे दो, तब तक मैं इसे देखती रहूंगी। शेखर ने एल्बम उसे पकड़ा दी। उधर वह सेफ से एक जोड़ी कपड़े निकालकर बाथरूम में बंद हुआ। इधर किरण ने एल्बम खोल ली। सबसे पहले पृष्ठ पर दुल्हन बनी संगीता का फोटो था। किरण इस फोटो को देखती रही, देखती रही। दिलो दिमाग में पुनः एक जलजला सा उठने लगा। वह पृष्ठ किरण ने तब जाकर पलटा जब यह एहसास हुआ कि शेखर बाथरूम से लौटने वाला होगा।
गुलाब चंद जैन और उनकी पत्नी का फोटो उसके सामने था। किरण की नजरें स्वतः उस तरफ उठ गई और नजरें एक बार उठी तो जैसे चिपक कर रह गई। इस क्षण से पूर्व किरण ने महसूस नहीं किया था कि शेखर मल्होत्रा कितना खूबसूरत है। नहाया धोया वह काली पैंट और सफेद कमीज में ठीक चंकी पांडे सा लग रहा था। वैसा ही गठा हुआ कसरती जिस्म, वैसा ही कद, वैसे ही नाक नक्शा। फर्क था तो सिर्फ आंखों के रंग में। चंकी पांडे की आंखें गहरी काली हैं, जबकि शेखर की नीली थी, गहरी नीली। किरण को वे आंखें चंकी पांडे की आंखों से बेहतर लगी। उस क्षण जाने क्यों और कैसे किरण के जहन में वह विचार उभरा कि यह खूबसूरत और फिल्मी हीरो सा नजर आने वाला बांका जवान संगीता जैसी लड़की के जाल में कैसे फंस गया। शेखर के लिए उसके दिल में एक अजीब सी सहानुभूति का भाव उभरा। यह जानने के लिए व्यग्र हो उठी किरण कि संगीता और शेखर की पहली मुलाकात आखिर कहाँ हुई थी। किरण के दिमाग में घुमड़ रहे सैकड़ों सवालों से अनभिज्ञ डबल बेड के एक कोने पर बैठा शेखर जुराब पहनने के बाद अब जूते पहन रहा था। फीते बांधकर सीधा खड़ा होता हुआ बोला, मैं तैयार हूँ, चलो। एल्बम को वहीं छोड़कर किरण उठ खड़ी हुई। दरवाजे की तरफ बढ़ते शेखर ने कहा, एक सवाल पूछूं किरण जी? किसी भी सवाल का जवाब देने से पहले मैं तुम्हें एक चेतावनी देना चाहती हूँ। चेतावनी? शेखर उछल पड़ा। तुम मुझे किरण जी नहीं बल्कि सिर्फ किरण कहोगे। ज, जी। शेखर सकपका गया। उम्र में मैं तुमसे छोटी हूँ। कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे के लिए दो कारणों से सम्मानित होता है। पहला कारण है उम्र, यानी जो आपसे बड़ा है वह आपके लिए सम्मानित है, और दूसरा कारण है महान कार्य और उपकार, यानी जो व्यक्ति कोई महान कार्य करता है अथवा आप पर उपकार करता है वह आपके लिए सम्मानित है। इस दूसरे कारण के सामने पहला कारण यानी उम्र गौण हो जाती है। क्या तुम यह कहना चाहते हो कि मैं कोई महान काम कर रही हूँ? जो कर रही हैं, अगर आप उसे महान कार्य नहीं मानती तो इतना तो मानना ही पड़ेगा कि मुझ पर एहसान कर रही हैं आप। भूल है तुम्हारी, किरण ने पुरजोर स्वर में विरोध किया। संगीता मर्डर केस को तुम एक पेपर समझ सकते हो और मुझे वकालत की एक स्टूडेंट। अगर मैं इस पेपर को सॉल्व कर लेती हूँ तो शहजाद राय, अक्षय श्रीवास्तव, जज साहब और मेरे पापा जैसे धुरंधरों को मेरी क्षमताओं और काबिलियत का लोहा मानना पड़ेगा और साथ ही कबूल करनी पड़ेगी यह सच्चाई कि सच्चाई तर्कों से पड़ी होती है। सो जो कुछ कर रही हूँ धुरंधरों से अपना लोहा मनवाने के लिए कर रही हूँ। फिर यह सब तुम पर एहसान कैसे हुआ? एकाएक शेखर ने कहा, इतना लंबा लेक्चर आपने मुझे इसलिए दिया है ताकि मैं आपको आप या किरण जी ना कहूँ। हाँ, किरण सभ्य अंदाज में हंसी, कोशिश करूंगा। अब तुम वह सवाल पूछ सकते हो जो पूछना चाहते थे। जवाब मुझे मिल चुका है। किरण ने चकित स्वर में पूछा, किसने दिया जवाब?
आ, आप, सॉरी, तुमने, म, मैं तुम्हारे किसी सवाल का जवाब दे चुकी हूँ। दरअसल मैं यह जानना चाहता था कि आप, सॉरी, तुम मेरी मदद क्यों कर रही हो? इस सवाल का जवाब तुम्हारे लेक्चर से मिल चुका है। किरण खिलखिलाकर हंस पड़ी। क्यारियों में खिले फूल मानो उचक उचक कर खिलखिलाने वाले को देखने लगे। फूलों के अलावा कुछ आंखें भी देख रही थी उन्हें। पूरी चौदह आंखें थी वे। दस आंखों में ईर्ष्या के भाव थे। अगर यह कहा जाए तो गलत ना होगा कि उन आंखों में हैरत, गुस्से और कुछ कुछ प्रतिशोध के भाव थे। किरण और शेखर को साथ साथ खिलखिलाते देखकर जिनकी आंखों में ये भाव थे, वे आंखें अतर एंड फैमिली के पांच सदस्यों की थी। बुंदू और निक्कू की आंखों में कोई ऐसा भाव न था जिसे शब्द दिए जा सकें। अतर एंड फैमिली के पांचों सदस्य पहली मंजिल पर स्थित एक बंद खिड़की के पीछे खड़े पारदर्शी शीशे के माध्यम से उन्हें लोहे वाले गेट की तरफ बढ़ते देख रहे थे। कुछ ऐसे जैसे न चाहते हों कि कोई उन्हें वहां खड़ा देखे। लोहे वाले गेट के नजदीक पहुंचकर शेखर ने पूछा, आप किस सवारी से आई थी? टैक्सी से। म, मुझे भी ये लोग गाड़ी को हाथ नहीं लगाने देते। कोई बात नहीं, हम टैक्सी से चलेंगे। गेट के बाहर निकलते ही शेखर ने एक टैक्सी रोकी और दोनों उसमें सवार हो गए। शेखर ने ड्राइवर को मैनेजर के फ्लैट का पता बताया। उधर ड्राइवर ने टैक्सी आगे बढ़ाई। इधर किरण ने बहुत देर से दिमाग में घुमड़ रहा सवाल किया, संगीता से तुम्हारी पहली मुलाकात कहाँ हुई थी शेखर? आगरा यूनिवर्सिटी में, तब जबकि संगीता ने वहाँ एमए प्रीवियस में एडमिशन लिया था। मैं वहाँ पहले ही से पढ़ता था। बीए फाइनल करके एमए में आया था मैं। इसमें जरा भी अतिशयोक्ति नहीं है किरण जी। ओह सॉरी, कि संगीता ने पहले ही दिन सारे कॉलेज में तहलका सा मचा दिया था, जिसकी जुबान पर देखो संगीता की चर्चा। लड़के जहां ठंडी आहें भर भर कर उसकी चर्चा कर रहे थे, वहीं लड़कियां मारे डाह के मरी जा रही थी। दोस्तों में जब चर्चा चली तो मैं भी उस लड़की को देखने के लिए उत्सुक हो उठा जिसने सारे कॉलेज में खलबली मचा रखी थी। यह सच है कि मैं सिर्फ उसे देखने कैंटीन में गया और यह भी सच है कि संगीता की स्वप्निल आंखों ने मुझ पर जादू सा कर दिया। आज मुझे यह कबूल करने में कोई हिचक नहीं है कि मैं उसी दिन संगीता से अपना दिल हार चुका था, परंतु वह एक तरफा प्यार था। अपनी भावनाएं उसके सम्मुख रखने का न मुझमें हौसला था, न ही परिस्थितियां उस सब की इजाजत देती थी। परिस्थितियां? अपनी बूढ़ी माँ का इकलौता बेटा था। पिता की मृत्यु पर मेरी आयु केवल दस वर्ष की थी। तब से मेरी अनपढ़ माँ ने मेहनत मजदूरी करके न केवल पाला पोसा था, बल्कि जिद करके पढ़ा भी रही थी।
उन दिनों वह कहा करती थी कि बस दो साल और हैं, तू एमए कर लेगा, कहीं अच्छी सी नौकरी मिल जाएगी और फिर मैं राज करूंगी। ऐसी माँ के बेटे को कुदरत किसी से मोहब्बत करने की इजाज़त नहीं देती। और फिर संगीता तो अपने परिधान तथा चेहरे से ही करोड़पति नजर आती थी। कहने का मतलब यह है कि मैंने उससे कभी बात नहीं की। हाँ, मित्र मंडली में उसकी चर्चा चलती रहती थी। धीरे धीरे दिन गुजरने लगे। उन लड़कों में संगीता को फंसाने की होड़ सी लगी रहती, जो कॉलेज में एडमिशन पढ़ने के लिए नहीं बल्कि मोहब्बत, दादागिरी और गुंडागर्दी करने के लिए लेते हैं। मगर बाप की दौलत की नुमाइश करना जिनका शौक होता है। मगर पूरा साल गुजर गया, संगीता को फंसाना दूर, कोई कलाई तक ना पकड़ सका उसकी। धीरे धीरे सारे कॉलेज में चर्चा फैल गई कि संगीता इतनी बोल्ड लड़की है कि कोई उसे छू तक नहीं सकता। जाने क्यों यह एहसास मुझे सुकून पहुंचाता था किरण जी, सॉरी, कि संगीता किसी की नहीं हुई है। आज सोचता हूँ तो लगता है कि शायद मुझे वह सुकून मेरे अंदर पल रही मोहब्बत के कारण मिलता था। उधर संगीता को लेकर लड़कों में शर्तें लगने लगी, लड़के शर्तें हारने लगे और फिर कॉलेज के सबसे बड़े गुंडे ने अपने चमचों से वह शर्त लगा ली। वह शर्त जो मेरे और संगीता के समीप आने का बायस बनी। भरे पूरे ग्राउंड में उसने संगीता का चुंबन लेने का ऐलान किया और सिर्फ ऐलान ही नहीं किया बल्कि ऐसा करके दिखाया भी उसने। हाँ, उसने किया, भरे पूरे ग्राउंड में किया, हजारों छात्रों और सैकड़ों प्रोफेसर की मौजूदगी में किया, संगीता के पुरजोर विरोध के बाद किया। उस दिन उस दिन मैं भूल गया कि मैं गरीब माँ की एक इकलौती लाठी हूँ। यह भी भूल गया कि अगर मुझे कुछ हो गया तो मेरी माँ अपनी छाती पीट पीट कर खुद को मार डालेगी। जाने यह कैसा जुनून था कि अपनी हैसियत भूलकर मैं बाज की तरह नगर विधायक के बेटे पर टूट पड़ा और फिर उसे इतना मारा कि लहू लुहान हो गया वह। सारे कॉलेज में सनसनी फैल गई। दब्बू सा नजर आने वाला मैं चर्चा का केंद्र बन गया। उस दिन भी मैंने संगीता से या संगीता ने मुझसे बात नहीं की थी। और यह सच है किरण कि जोश और जुनून के काफुर हो जाने पर मैं पश्चाताप की आग में जलने लगा। यह सोच सोच कर खुद को गालियां बकने लगा कि मैं क्यों इतनी बड़ी हस्ती के बेटे से भिड़ा, क्या हो गया था मुझे। जब सभी चुपचाप देख रहे थे तो मैंने ही बेवकूफ़ी क्यों की। मगर मेरे भीतर के इस पश्चाताप से विधायक के बेटे और उसके चमचों को भला क्या लेना देना था। अगले ही दिन हॉकियों से इतना पीटा कि मेरी कई हड्डियां टूट गई, बिस्तर पर पड़ गया।
माँ दहाड़े मार मार कर रोया करती थी। कॉलेज छूट गया, मगर संगीता रोज मेरी किराए की खोली में आने लगी। इस तरह हमारे बीच मोहब्बत के अंकुर फूटे और मेरे प्लस्तर उतरने तक वे परवान चढ़ गए। माँ संगीता को अपनी बहू के रूप में स्वीकार कर चुकी थी। वह कहा करती थी कि संगीता के पिता के सामने जाकर अपनी झोली फैला देगी और संगीता को मांग लेगी, परंतु वह दिन आने से पहले ही एग्जाम आ गए। विधायक ने ऐसा षड्यंत्र रचा कि अटेंडेंस कम होने के बहाने मुझे परीक्षा में नहीं बैठने दिया गया और यह मामूली सी खबर मेरी माँ के दिलो दिमाग पर ऐसी बिजली बनकर गिरी कि उसे अर्थी पर लाद कर शमशान ले जाने के अलावा मेरे पास कोई चारा नहीं रहा। परीक्षाएं खत्म हो गई। संगीता अपने शहर यानी यहाँ आ गई। कुछ दिन बाद उसका पत्र मिला। उसने मुझे यहीं बुलाया था। मैं आया। उसने मुझे बाबूजी से मिलाया, परंतु बाबूजी यह सुनते ही आग बबूला हो गए कि हम शादी करना चाहते हैं। संगीता अड़ गई, विद्रोही उठी वह। मैंने उस दरमियान उसे यह समझाने की कोशिश की कि किस्मत नहीं चाहती कि हम मिलें, अतः हमें किस्मत से नहीं लड़ना चाहिए, मगर वह नहीं मानी। और जब एक दिन उसने आत्महत्या करने की कोशिश की तो बाबूजी मजबूर हो गए। उन्होंने हमारी शादी कर दी, मगर इस शर्त के साथ कि मैं घर जमाई बनकर रहूंगा। हालांकि आगरा में भी मेरा ऐसा कुछ नहीं बचा था जिसे अपना कह सकता अथवा जिससे मोह होता, परंतु घर जमाई बनना इसलिए कबूल नहीं था क्योंकि बाबूजी को तो पहले से ही शक था कि मैं उनकी बेटी से नहीं बल्कि दौलत से मोहब्बत करता हूँ। मगर जिस तरह संगीता ने बाबूजी को शादी के लिए मजबूर किया था, लगभग उसी तरह मुझे घर जमाई बनने पर मजबूर कर दिया। किरण ने एक अजीब सा सवाल पूछा, क्या तुम पर संगीता की चढ़ी चढ़ी आंखों का भेद कभी नहीं खुला? कि क्या मतलब? शेखर बुरी तरह चौंका। जवाब दो शेखर। उसे तीक्ष्ण दृष्टि से घूरती किरण ने अपना सवाल दोहराया, सच सच बताओ कि तुम पर कभी संगीता की चढ़ी चढ़ी आंखों का भेद खुला अथवा नहीं? कि क्या तुम? शेखर बुरी तरह बौखला उठा। क्या तुम उन आंखों का भेद जानती हो? सवाल मैंने तुमसे किया है शेखर। हाँ, मुझ पर वह भेद खुल गया था। शेखर को मानो बताना पड़ा। कब? शादी के बाद। क्या उसने तुम्हें यह भी बताया था कि आगरा से पहले वह लंदन कैम्ब्रिज में पढ़ती थी? बताया था। तब यह भी बताया होगा कि वहां अपनी पढ़ाई अधूरी छोड़कर वह भारत क्यों लौट आई। उसका मन नहीं लगा था, एटमॉस्फेयर रास नहीं आया था उसे। किरण यूं मुस्कुरा उठी जैसे लोग इस झूठ को सुनकर मुस्कुरा उठे कि शाहजहां का बनवाया हुआ ताजमहल कल सोनम की बाहों में बाहें डाले ओबराय कॉन्टिनेंटल के डिस्को फ्लोर पर फुदक रहा था। बोली, क्या लंदन के बारे में उसने तुम्हें कुछ और नहीं बताया?
ऐसा कुछ खास तो नहीं, मगर मगर तुम्हारी रहस्य में मुस्कान से लग रहा है जैसे ऐसा कुछ जानती हो जिसे मैं नहीं जानता। ऐसा आखिर क्या है? किरण के जवाब देने से पहले टैक्सी एक झटके के साथ रुकी। दोनों ने चौंक कर बाहर की तरफ देखा तो पाया कि वे अपनी मंजिल पर पहुंच चुके थे। किरण पर नजर पड़ते ही मैनेजर उछल पड़ा, अरे आप? तो तुम? चौंक किरण भी गई। बाहर सा मुंह फाड़े अभी वे एक दूसरे की तरफ देख ही रहे थे कि शेखर ने कहा, लगता है तुम एक दूसरे को पहले से जानते हो। तुमने ठीक कहा शेखर, किरण बोली। हम आज ही तो मिले थे सर। हकलाते हुए मैनेजर ने शेखर से कहा, मैं लंच में यहाँ आ रहा था, किन्हीं बदमाशों ने इनकी गाड़ी पर गोलियां बरसाई, तब मैंने लिफ्ट दी थी। गोलियां? अब उछलने की बारी शेखर की थी। इनकी गाड़ी पर बदमाशों ने गोलियां, क्या बक रहे हो तुम? इन पर तो गाड़ी भी नहीं है। मैं सच कह रहा हूं सर, इनसे पूछ लीजिए। शेखर ने तेजी से पलटकर किरण की तरफ देखा और सवाल करने के लिए खुला मुंह इसलिए खुला का खुला रह गया क्योंकि सवाल किए बिना ही उसे जवाब मिल चुका था। किरण मुस्कुरा ही इस अंदाज में रही थी जैसे वह कह रही हो कि मैनेजर जो कह रहा है ठीक कह रहा है। तब शेखर ने पूछा, तुमने तो कहा था कि तुम्हारे पास गाड़ी नहीं है। मैंने सिर्फ यह कहा था कि तुम्हारी कोठी पर टैक्सी में पहुंची थी और यह सच था। रास्ते में बदमाशों ने गोलियां चलाकर गाड़ी की ऐसी हालत कर दी थी कि वह एक इंच नहीं चल सकती थी। तब पहले इन महाशय से लिफ्ट ली और फिर टैक्सी के जरिए कोठी पर पहुंची। यानी हमला तब हुआ जब तुम मेरे पास आ रही थी? हाँ। मुझे क्यों नहीं बताया? डर था कि सुनते ही एक के बाद दूसरे सवाल की झड़ी लगा दोगे, वही अब कर रहे हो। क्या तुम जवाब देना नहीं चाहती? दूंगी, किरण हौले से मुस्कुराई। तब दूंगी जब फुर्सत होगी। इस वक्त हम तुम्हारे मैनेजर साहब से मिलने आए हैं और एक ही महाशय हैं कि दरवाजे में अड़े खड़े हैं। क्या हमारे अंदर जाने में आपको ऑब्जेक्शन है? सॉरी, आइए। झेपता हुआ वह पीछे हटा। शेखर आश्चर्यजनक रूप से चुप हो गया था। ड्राइंग रूम में पड़े सोफे पर बैठी हुई किरण ने मैनेजर से कहा, हालांकि आज ही की डेट में हम दूसरी बार मिल रहे हैं, किंतु अभी तक आपने अपना नाम नहीं बताया। मुझे रमन आहूजा कहते हैं। रमन आहूजा कहते हैं? किरण के मस्तिष्क में मानो अनार फूटा, रोशनी के फूल बिखरे और संपूर्ण जहन में जगमगाता प्रकाश फैल गया कि इस शख्स को उसने कहाँ देखा है। रमन आहूजा ने पूछा, और आपका नाम? किरण अग्निहोत्री। बड़ा सुंदर नाम है। एकाएक किरण थोड़े आगे सरकी और सामने वाले सोफे पर बैठे रमन आहूजा की आंखों में आंखें डालकर रहस्य में स्वर में बोली, क्या तुमने मुझे पहचाना मिस्टर रमन? अजीब सवाल है, दरवाजे पर हम दोनों कबूल कर चुके हैं कि।
नहीं, उसकी बात काटकर किरण कहती चली गई, मैं आज हुई मुलाकात की बात नहीं कर रही, मैं बात कर रही हूँ आज से पांच साल पहले की, तब की जब तुम लंदन में थे। लंदन में? जाने क्यों रमन आहूजा का चेहरा पीला पड़ गया। आंखों में आंखें डाले किरण ने कहा, तुम लंदन में पढ़े हो ना? हाँ हाँ हाँ, रमन को कहना पड़ा। और संगीता भी वहीं पढ़ती थी। वह संगीता जो सारे कॉलेज में बदनाम थी, इसलिए बदनाम थी क्योंकि वह 24 घंटे स्मैक, अफीम, हेरोइन या एलएसडी के नशे में चूर रहती थी। रमन आहूजा हक्का बक्का रह गया, काटो तो खून नहीं। किरण के शब्द कानों में पड़ते पड़ते शेखर भी चौंक पड़ा था। वह ध्यान से किरण और रमन आहूजा के चेहरों को देखने लगा। एकाएक किरण ने शेखर से कहा, कुछ ऐसी बातें हैं शेखर जिनका जिक्र मैं तुम्हारे सामने नहीं करना चाहती थी, परंतु हालात ऐसे बन गए हैं कि करना पड़ेगा। मैं समझा नहीं किरण। सुनते रहो। कहने के बाद किरण रमन आहूजा की तरफ मुखातिब हुई और उसे सख्त नजरों से घूरती हुई बोली, संगीता इतनी खूबसूरत थी कि उसने सारे कॉलेज में तहलका मचा दिया। लोग उसकी स्वप्निल आंखों के दीवाने हो गए। यह भेद काफी दिन बाद खुला कि वे स्वप्निल आंखें इसलिए स्वप्निल थी क्योंकि संगीता हर वक्त नशे में रहती थी। इतना ही नहीं बल्कि फ्री सेक्स वाले मूड की लड़की थी वह। किरण, ये क्या कह रही हो तुम? शेखर मल्होत्रा दहाड़ उठा। प्लीज शेखर, टोको मत, मुझे कहने दो। जानती हूँ कि तुम्हें दुख हो रहा है, दुख से ज्यादा आश्चर्य हो रहा होगा, मगर जो सच है खुद पर संयम रखकर सुनते रहो। शेखर मूर्खों की मानिंद उसे निहारता रह गया। पलटकर किरण ने पुनः रमन आहूजा से कहा, संगीता को किसी लड़के के साथ रात गुजारने और उससे शारीरिक संबंध स्थापित करने में कोई आपत्ति नहीं होती थी। कोई भी विदेशी लड़का एक चुटकी स्मैक, हीरोइन या अफीम के बदले उसे हासिल कर सकता था। धीरे धीरे यह बात सारे कॉलेज में फैल गई। कॉलेज के प्रबंधक बौखला उठे। लड़कों पर छाया संगीता का जादू कम होने लगा। उन दिनों संगीता कॉलेज की वेश्या के नाम से पूरी तरह बदनाम हो चुकी थी, जब एक ऐसी घटना घटी जिसने सारे कॉलेज को हिलाकर रख दिया। जो जो तुम कह रही हो किरण, कि क्या वह सच है? रोने को तैयार शेखर ने पूछा। किरण ने रमन आहूजा के पीले जर्द चेहरे की तरफ इशारा करके कहा, क्या मिस्टर रमन के चेहरे पर उड़ती हवाइयां तुम्हें साफ साफ नहीं बता रही कि मेरे मुंह से निकला एक एक वाक्य ब्रह्म वाक्य है? शेखर ने रमन की तरफ देखा। उसके चेहरे पर ऐसे भाव थे जैसे रंगे हाथों पकड़े जाने वाले चोर के चेहरे पर होते हैं। बोला, तुम्हें तो मैंने अपनी फैक्ट्री का मैनेजर बनाया भी संगीता के ही कहने पर था। मगर मगर किरण ने पूछा। संगीता ने कहा था कि यह मेरे दूर के रिश्ते का कज़न है। खैर, किरण बोली, अभी यह कहानी पूरी नहीं हुई है। तो मैं कह रही थी कि एक दिन अचानक एक टीचर की डायमंड रिंग गायब हो गई। सबका शक संगीता पर गया। लोग यह समझते थे कि उसने स्मैक आदि खरीदने के लिए डायमंड रिंग चुरा ली है, अतः उसे पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया गया। पुलिस ने न सिर्फ यह साबित कर दिया कि चोर संगीता ही है, बल्कि एक डायमंड विक्रेता से रिंग बरामद भी हो गई। डायमंड विक्रेता ने कबूल किया कि रिंग उसे संगीता ने बेची थी। आपको? रमन बड़ी मुश्किल से कह सका, आपको यह सब कैसे मालूम है? क्या तुमने मुझे अभी भी नहीं पहचाना? मैं वही लड़की हूँ जो तुम्हारी और संगीता की क्लास में नहीं पढ़ती थी, तुमसे सीनियर क्लास में थी और सारे कॉलेज की सबसे ज़्यादा ब्रिलियंट छात्रा मानी जाती थी। ओह, तो तुम तुम वह किरण हो? तब तक रिंग बरामद हो चुकी थी और डायमंड विक्रेता का बयान भी हो चुका था। जब मेरी तारीफ सुनकर संगीता मेरे पास आई, मेरे कदमों में गिड़गिड़ाकर कहने लगी कि मैं चरित्रहीन हूँ, किसी भी विदेशी लड़के के साथ सोने में मुझे हिचक नहीं होती, नशेबाज हूँ मगर चोर नहीं हूँ, रिंग मैंने नहीं चुराई थी। जाने किसके इशारे पर मुझे चोरी के झूठे जुर्म में फंसाया गया है। उस दिन, बल्कि कहना चाहिए कि उस क्षण से पहले मैं भी यही समझती थी कि चोर संगीता ही है, परंतु अपनी बात संगीता ने कुछ ऐसे ढंग और इतने आत्मविश्वास के साथ कही कि मुझे उसकी सच्ची होने का यकीन हो गया। तब मैंने सारे मामले की इन्वेस्टिगेशन दोबारा से की और सारे कॉलेज के सामने साबित कर दिया कि रिंग संगीता ने नहीं चुराई थी, चोर कोई और था तथा संगीता के खिलाफ बयान देने वाला डायमंड विक्रेता असली चोर से मिला हुआ था। शेखर ने धड़कते दिल से पूछा, असली चोर कौन था? ये, ये महाशय, इसने रिंग क्यों चुराई थी? शेखर ने पूछा। अन्य विदेशी लड़कों की तरह यह भी संगीता को हासिल करना चाहता था, किरण कहती चली गई। मगर एक तो संगीता सिर्फ विदेशी लड़कों में दिलचस्पी लेती थी, दूसरे इसके पास एक चुटकी स्मैक तक नहीं थी जो कि संगीता की रात की कीमत हुआ करती थी। कहने का मतलब ये कि यह फ्री में संगीता को हासिल करना चाहता था, जिसका उसने विरोध किया। रमन जोर जबरदस्ती पर उतर आया और परिणाम यह हुआ कि संगीता ने इसकी अच्छी खासी धुनाई कर दी। कॉलेज की वेश्या के नाम से बदनाम लड़की ने इसे हाथ न रखने दिया, बल्कि पीटा भी। इस अपमान की आग में सुलग कर इसने रिंग चुराकर डायमंड विक्रेता को केवल इस कीमत के बदले दे दी कि अपने बयान में संगीता का नाम लेगा, और संगीता स्वप्न में भी नहीं सोच सकती थी कि कोई इतनी छोटी सी घटना का बदला उससे इतने खतरनाक अंदाज में ले सकता है।
इसके बाद क्या हुआ? चोरी के इल्जाम से तो मैंने संगीता को बरी करा दिया, परंतु इसके बाद स्वयं मैंने ही उससे ज़्यादा संपर्क न रखा, क्योंकि मैं एक बदनाम लड़की को अपने दोस्तों की लिस्ट में शामिल नहीं कर सकती थी। बाद में संगीता की बदनामी इतनी बढ़ी कि प्रबंधक कमेटी ने उसे कॉलेज से निकाल दिया। मैं संगीता के बारे में केवल इतना जानती थी कि वह इंडियन है। ऐसी तो कल्पना भी न कर पाई थी कि वह मेरे ही शहर की, बल्कि मेरे पापा के दोस्त की बेटी है। और यह बात तो मेरे ख्वाबों से भी बाहर थी कि एक दिन उसी संगीता के मर्डर केस की री इन्वेस्टिगेशन करूंगी। मगर शेखर ने कहा, आगरा में तो संगीता का वह रूप हरगिज नहीं था जो तुम लंदन में बता रही हो। यह सच है कि संगीता नशा करती थी, किंतु कॉलेज का एक भी लड़का ऐसा नहीं था जिसने उसे हासिल करने की चेष्टा न की हो, और न ऐसा एक भी लड़का था जो उसे हासिल करने में कामयाब हुआ हो। फिर रमन को, यानी उस शख्स को अपना कजन बनाकर संगीता ने मुलाजिम क्यों रखवाया जिसने उसे एक दिन चोरी के इल्जाम में फंसवाया था? इसका जवाब मिस्टर रमन देंगे। म- मैं? रमन हकला गया। हाँ तुम। किरण उस पर घुड़क सी पड़ी। ऐसी संगीता के सामने क्या मजबूरी थी कि उसने तुम्हें, यानी उस शख्स को अपनी फैक्ट्री में मैनेजर रखवा दिया जिसने उसे चोरी के इल्जाम में फंसवाया था। इससे ज़्यादा मैंने उससे कुछ नहीं कहा था कि उसके भेद मिस्टर शेखर पर खोल दूंगा। क्या मतलब? मैं बेरोजगार था, नौकरी के लिए भटक रहा था कि एक दिन सड़क पर संगीता टकरा गई। उसे देखकर मैं चौंका, जबकि मुझे देखते ही उसका चेहरा पीला पड़ गया। एक हफ्ते की मेहनत के बाद मैंने पता लगा लिया कि लंदन के कॉलेज से फर्स्ट गर्ल के आरोप में जिस संगीता को निकाल दिया गया था, वह यहाँ सती सावित्री बनी घूमती है। मैंने उसकी आगरा के कॉलेज की लाइफ भी मालूम कर ली थी और यह पता लगने पर हैरान रह गया कि लंदन में कॉलेज की वेश्या के नाम से कुख्यात लड़की यहाँ बिल्कुल बदली हुई थी। तुमने कारण जानने की कोशिश की होगी। यह पता लगने पर मैं उससे अकेले में मिला कि मिस्टर मल्होत्रा अपनी बीवी को गंगा जल समझते हैं, उसे धमकी दी, या दूसरे शब्दों में यह भी कहा जा सकता है कि ब्लैकमेल किया। यह सुनकर उसके छक्के छूट गए कि मैं उसके लंदन वाले करेक्टर की पोल मिस्टर मल्होत्रा पर खोल सकता हूँ। वह गिड़गिड़ाने लगी। तब मैंने पूछा कि उसमें इतना चेंज कैसे आ गया है। उसने बताया कि एक गुप्त बीमारी लग गई थी। डॉक्टर ने साफ साफ कहा कि अगर वह खुद को नहीं बदलेगी तो बीमारी बढ़ती जाएगी और एक दिन उसकी जान ले लेगी, जबकि पुरुषों से दूर रहने पर धीरे धीरे स्वतः ठीक हो जाएगी। यही कारण था कि मिस्टर मल्होत्रा से शादी करने से पहले वह भारत में किसी पुरुष के संसर्ग में नहीं आई। मेरी धमकी के जवाब में जब उसने यह पूछा कि मैं क्या चाहता हूँ, तब मैंने अपनी ज़रूरत पेश की जो मेरी फौरी समस्या थी, यानी नौकरी।
हाँ, रमन ने बताया। हालांकि शुरू में उसने बहुत हील हुज्जत की, परंतु मेरी धमकी में दम था और हमारे बीच फैसला हुआ कि वह मुझे अपना कज़न बनाकर फैक्ट्री में मैनेजर की नौकरी दिलवा देगी और उस दिन के बाद मैं भूल जाऊंगा कि किसी संगीता नाम की लड़की को जानता हूँ। उसने अपना वादा निभाया और मैंने भी। यह सच है किरण जी कि उस दिन के बाद न मैं कभी संगीता से मिला, ना ही कोई डिमांड रखी। जिस दिन शेखर ने प्लेन और ट्रेन की टिकट मंगाए थे, उस दिन तुमने क्या सोचा था? मैं चौंका था, इतना ज़्यादा कि इनसे कह बैठा कि एक ही रात ट्रेन और प्लेन की टिकट सर। ये हंसकर टाल गए और फिर मुझे भी यह बात दिमाग से निकालनी पड़ी। इतनी चुभने वाली बात तुम दिमाग से कैसे निकाल सके? निकालनी पड़ती है किरण जी। नौकर को अपने एम्प्लॉयर की जाने कितनी चुभने वाली बातें दिमाग से निकालनी पड़ती हैं। किरण के होठों पर नाचने वाली मुस्कुराहट गहरी हो गई। बोली, मुझे तुम्हारा एक फोटो चाहिए। प, फोटो? रमन आहूजा का दिल धक धक करके बजने लगा। कहाँ से बोल रही हो तुम? दूसरी तरफ से बैरिस्टर विश्वनाथ की उद्गिन आवाज सुनाई थी। हम तुम्हारे लिए परेशान हैं। सुबह की निकली, अब तक घर में नहीं घुसी हो, लंच पर भी नहीं आई। ये तुमने अपने दिमाग पर क्या सनक सवार कर ली है किरण? सब कुछ छोड़ो और जहां कहीं हो वहां से सीधी घर आओ। आपकी घड़ी में क्या बजा है? पब्लिक टेलीफोन बूथ में खड़ी किरण ने पूछा। साढ़े आठ। मैं ठीक दस बजे तक घर पहुंच रही हूँ, किरण ने कहा। और अब वह सुनिए जो सुनाने के लिए आपको फोन किया है। मैं आपको यह बताना चाहती हूँ पापा कि अगर दस बजे तक घर न पहुंचूं तो मेरी खोज शुरू करा दीजिएगा। उस अवस्था में या तो मैं आपको किसी अस्पताल के इमरजेंसी वार्ड में जख्मी पड़ी मिलूंगी या किडनैप कर ली जाऊंगी, और यह भी हो सकता है कि आपको कहीं से मेरी लाश भी मिले। कि किरण, किरण! बैरिस्टर विश्वनाथ पागलों की मानिंद चीख पड़े। ये ये तुम क्या बक रही हो बेटी? ऐसा क्या हो गया कि हुआ नहीं पापा, होने जा रहा है। कि क्या? अगर मेरे साथ कोई दुर्घटना घटे तो आप समझ जाना पापा कि उसकी जिम्मेदार राय अंकल हैं। शहजाद राय? बैरिस्टर विश्वनाथ उछल पड़े। हाँ, कि क्यों मिस्टर राय ऐसा क्यों करेंगे? जवाब देगी वह चीज जो मैंने taxi number U V X four double eight nine की पिछली सीट के नीचे छुपा दी है। क्या छुपा दिया है तुमने वहां? बैरिस्टर विश्वनाथ ने लगभग चीखते हुए पूछा, परंतु किरण ने जवाब मुंह से देने के स्थान पर रिसीवर आहिस्ता से क्रेडिल पर लटका दिया। बूथ से बाहर निकली वह और वहीं खड़ी उस टैक्सी की पिछली सीट पर सवार हो गई जिसमें शेखर मल्होत्रा पहले से ही सवार था।
चलो। किरण के आदेश के साथ टैक्सी आगे बढ़ गई। शेखर ने पूछा, टैक्सी रुकवाकर तुमने किसे फोन किया था? पापा को। क्यों? यह जानने के लिए कि इस वक्त वे घर पर हैं या नहीं। क्यों जानना चाहती थी तुम? जवाब में किरण के होठों पर वह मुस्कान उभरी जिसका अर्थ आसानी से किसी को समझ में नहीं आया करता। टैक्सी फर्राटे भरती हुई अपने गंतव्य की तरफ दौड़ रही थी। वह टैक्सी जिसका registration number U V X four double eight nine था।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।